हम एक बहुत बड़ा एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं इस Video के अंदर। ये Video हम एक पेड कोर्स की फॉर्म में निकालना चाहते थे, फिर हमने सोचा कि इसको कंप्लीटली फ्री करते हैं। तो यहाँ पे हम एक नया एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं कि आपको Video देखनी है, एक कोर्स की तरह ही ट्रीट करना है इसको, एक पेड कोर्स की तरह। अगर आपको इस कोर्स में वैल्यू दिखाई देती है तो हमने कोर्स का लिंक दे रखा है नीचे खरीदने का, तो आप Video देखो आराम से, उसके बाद में कोर्स को खरीद लो। आपको यूट्यूब वाली ही Video मिलेगी, आपको कोई एडिशनल Video नहीं मिलने वाली है। बट आपने एक तरह से अब मान लो इस कंटेंट को सपोर्ट करने के लिए पेमेंट कर दी। तो हम एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं कि कितने लोग करते हैं हमको सपोर्ट, कितना हमारे पास में अमाउंट इकट्ठा होता है। तो इससे हमको पता लगेगा कि फ्यूचर के अंदर हम ऐसे किस लेवल के कंटेंट प्रोड्यूस कर सकते हैं फ्री के अंदर। तो हाय गाइस, आज हम बात करने वाले हैं PODCASTING के बारे में। आजकल बहुत टाइम से PODCASTING ट्रेंड के अंदर है। PODCASTING किस तरीके से होता है, किस तरीके से आपको ऑप्टिमाइज करना चाहिए, किस तरीके से नीश सिलेक्शन करनी चाहिए, मैं हर चीज कवर करने की कोशिश करूंगा, आपको समझाने की कोशिश करूंगा। हमारे साथ में लाइव ऑडियंस भी है, तो उनके पास में जो जो क्वेश्चंस होंगे हम उनको भी कवर करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये निकल के आता है, व्हाट इज PODCASTING? ठीक है ना। तो आजकल ट्रेंड में चल रहा है, मुझे लगता है कि ना दो नीच है जिसको लोग साथ में लिंक करने लग गए हैं। एक होता है podcast, एक होता है इंटरव्यू। लोग इंटरव्यू करते हैं, उसको भी आज PODCASTING की कैटेगरी में डालने लग गए हैं। अगर हम स्टार्टिंग से बात करके चले एवोल्यूशन से, तो PODCASTING ऑडियो फॉर्मेट था। जो रेडियो होता है ना, रेडियो को हम डिजिटल लेके गए थे, उसको हमने podcast कहा था। बट आज के टाइम पे हम देख रहे हैं यूट्यूब पे लोग इंटरव्यू ले रहे हैं, उसको भी podcast कहते हैं, और वो एडॉप्शन हो गया है। तो marketing का सबसे बड़ा सिद्धांत ये है कि जब किसी चीज का अडॉप्शन हो जाए तो उसको मानने लग जाओ वही सच है। तो अब सबके सब लोग कहते हैं तो होता है। बट मुझे लगता है अभी भी एक छोटा सा डिफरेंस है। Podcast का मतलब है टू वे कॉन्वर्सेशन। मैं भी बात कर रहा हूं और आप लोग भी बात कर रहे हो, अपना इनपुट दे रहे हो और मैं भी अपना इनपुट दे रहा हूं, हम बैठ के डिस्कशन कर रहे हैं। जैसे, अ, न्यूज के अंदर शाम को वो नहीं चलता, आपने कैसे कर दिया, कैसे कर दिया, ये कर दूंगा वो कर दूंगा, वो चलता है ना, वो भी PODCASTING ही है। इंटरव्यू का मतलब क्या है, मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं, आप उसका जवाब देते हो, तो दिस इज इंटरव्यू। आज के टाइम पे बहुत सारे लोग इंटरव्यू कर रहे हैं, उसको podcast की कैटेगरी में डाल रहे हैं। आप भी डाल सकते हो, बट मैं पर्सनल लेवल पे अभी भी इसको अलग ही रखना चाहता हूं। जब ये सबके सब यूज करने लग जाएंगे तब मान लेंगे कि ऐसा होता है, बट अभी के टाइम पे मैं इसको अलग ही लेता हूँ। इंटरव्यू अलग चीज होती है, PODCASTING अलग होती है, और दोनों को अलग अलग तरीके से ही ट्रीट करेंगे। तो यहाँ पे जो मैं बात करने वाला हूं, मैं मेजरली इंटरव्यू के बारे में बात करने वाला हूं, ऑडियो के बारे में बात नहीं करने वाला, क्योंकि मजा क्या है, इंटरव्यू को podcast में अपलोड किया जा सकता है, बट podcast को इंटरव्यू नहीं बनाया जा सकता। तो सबसे पहले जब भी हमको कोई भी कंटेंट क्रिएशन का सोचना है, अगर आप यूट्यूबर बनना चाहते हो, इंस्टाग्राम पे कंटेंट डालना चाहते हो, podcast क्रिएट करना चाहते हो, सबसे पहले आपको इंपॉर्टेंट चीज समझनी है अपना केपीआई। केपीआई का मतलब क्या है? की परफॉर्मिंग इंडिकेटर्स। ऐसी क्या चीज है जो मुझे ड्राइव करेगी और जिसकी वजह से मैं मेजर करूंगा मैं सही डायरेक्शन में जा रहा हूं या फिर नहीं जा रहा।
अगर मैं यूट्यूब पे कंटेंट बना रहा हूं व्यूज के लिए तो मेरा केपीआई व्यूज होना चाहिए और कुछ नहीं होना चाहिए। मैं वो कंटेंट बनाऊंगा जिसमें ज्यादा व्यूज आएंगे, मैं वो कंटेंट नहीं बनाऊंगा जिसमें कम व्यूज आएंगे। जैसे अगर अभी की बात करके चले, हाउ टू डू podcast या podcast 101, कितने लोग इसके लिए इंटरेस्टेड होने वाले हैं? रिलेटिवली कम। बट अगर मैं खुद ब्रॉडर कंटेंट बना लेता हूं, बन जाओ करोड़पति, सिर्फ सोने से पहले ये दो चीजें कर लेना, ज्यादा लोग देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमको अपना केपीआई समझना है। अगर मेरा केपीआई व्यूज है और मैं कंटेंट सुपर निश बना रहा हूं, सुपर निश मतलब बहुत टेक्निकल जिसको कम लोग देखेंगे, तो वो गलत चीज है। मैं अपने आप से झूठ बोल रहा हूं, जो कि मैं बोलता था। जैसे मैंने अभी ये सुपर लॉन्ग कंटेंट शुरू किया तो मैं एक चैनल चलाता हूं लपास वॉइस करके, जहां पे business न्यूज डालता हूं, और हमारा कंजम्पशन इज लाइक, मैंने आज Video डाली है, मैं टाइटल में लिखूंगा अनटाइटल्ड, थंबनेल में कुछ भी नहीं होगी, मेरी फोटो एक नॉर्मल पीपीटी स्लाइड दिख रही होगी, फिर भी उतने व्यूज आ रहे हैं। हम थंबनेल बना ले, टाइटल बहुत अच्छा लिख ले, तो भी उतने व्यूज आ रहे हैं, कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा है। मैं बहुत परेशान, मैं कहा ये क्यों हो रहा है, और हमारा चैनल इतना टाइम हो गया, बढ़ भी नहीं रहा, व्यूज भी नहीं आ रहे। मैं डिसहार्टन होके बैठा हूँ, यार ये तो बहुत गलत चीज़ है यार। मैंने कंसल्टेंट पकड़े, बड़े बड़े बंदे लेके आया, मेरा भाई तुम बताओ क्यों नहीं बढ़ रहा? कह रहा सर रिटेंशन का इशू है। रिटेंशन का मतलब क्या होता है कि आपके कंटेंट को एवरेज कितना बंदा देखता है। तो एक 10 मिनट की एवरेज Video का रिटेंशन पता है मेरा कितना है? 8 मिनट। ये इंडस्ट्री हाई है, मतलब मैंने नहीं देखा है किसी का इतना रिटेंशन हो, और मेरा रिटेंशन इतना रह रहा है, मतलब रिटेंशन में प्रॉब्लम नहीं है। भाई तुम्हारा ना सीटीआर खराब रहता है, तुम्हारा थंबनेल खराब है। सीटीआर का मतलब है क्लिक थ्रू रेट, कितने लोगों ने मेरी Video देखी, होम फीड पे देखी और लोगों ने क्लिक कर दिया। मेरा सीटीआर है सोलह साढ़े सोलह परसेंट का, वन डे या टू डे सीटीआर, बहुत बड़ी चीज है यार, तो व्यूज फिर भी नहीं आ रहे, लाइक रेशियो भी सब कुछ सही है। तो जो लोग देखते हैं ना, उन लोगों ने मेरे को एक पैटर्न बताया कि यार मैं सुबह उठता हूँ तो मेरा मेट्रो का तुम हो, कई लोग कहते हैं रात के डिनर का तुम टाइम हो, तो लोगों ने ना एक टाइम बना लिया मेरे लिए, और बहुत सारे लोग टीवी में कंज्यूम कर रहे हैं उस कंटेंट को। तो मैं बहुत परेशान, मैं कहा भाई सारे पैटर्न सही है, marketing पॉइंट ऑफ व्यू से तो सारा प्रोडक्ट तो अच्छा है, ग्रो क्यों नहीं कर रहा? फिर रियलाइजेशन हुई, टैम, टोटल एड्रेसेबल मार्केट, कितने लोग एक्चुअली उस कंटेंट को कंज्यूम कर सकते हैं, ज्यादा है ही नहीं ना। हमको ऐसा लगता है business न्यूज देखने वाले बहुत सारे लोग होंगे, बट एक्चुअली शायद नहीं है। तो वो डेटा समझ में आया मुझे। तो अगर मैं PODCASTING कर रहा हूं और मैं कर रहा हूं फाउंडर्स को लेके आ रहा हूं, फाउंडर्स के साथ में बहुत टेक्निकल कॉन्वर्सेशन कर रहा हूं, तो क्या मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूं कि मेरे पास में 50 लाख व्यूज आ जाएंगे? मैं दुनिया का सबसे बेस्ट कंटेंट भी क्रिएट करूंगा तो भी नहीं आएंगे। तो सैम ऑल्टमैन को सीईओ ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला है। तो Sam Altman open AI chat GPT का जो मालिक है, ये मान के चलो, ठीक है। दूसरा, मेरे बचपन का सबसे बड़ा बंदा पता कौन था? Bill Gates.
हम सुनते थे भाई उसके एक सौ डॉलर का नोट गिरता है ना, वो उठाता भी नहीं है। ऐसी स्टोरी सुन सुन के हम बड़े हुए हैं। अब ये दोनों इकट्ठे इंटरव्यू podcast में आए तो तो आग लग जानी चाहिए ना। तो पहले हफ्ते में सिर्फ एक डेढ़ लाख व्यूज थे, अभी भी शायद एक मिलियन नहीं पहुंची है Video. Video इंग्लिश में है, ग्लोबल ऑडियंस को टारगेट कर रही है, तो भी एक मिलियन नहीं पहुंची है। क्या रीजन है? टैम। तो अगर तुम्हारा केपीआई व्यूज है तो तुमको माइक्रो कंटेंट नहीं बनाना है, तुमको ब्रॉडर से ब्रॉडर कंटेंट बनाना है, जितना ब्रॉड हो सकता है। मतलब ब्रॉडर, एक अभी हमने ना एक नया चैनल शुरू किया है, Sahil Khanna टॉक शो, जो सिर्फ इसलिए शुरू किया है व्यूज के लिए। अभी तक मैंने जितना भी कंटेंट क्रिएट किया था वो कभी भी मैंने व्यूज को एज अ केपीआई रखा ही नहीं था। ये चैनल सिर्फ इसलिए शुरू किया, मैंने कहा आज मैं व्यूज लाके दिखाऊंगा दुनिया को, व्यूज कैसे लाते हैं। तीन महीने हुए हैं और हमने शायद साढ़े तीन लाख सब्सक्राइबर छू लिए और मतलब सेट हो चुका है वो, अपनी इंडस्ट्री के अंदर अच्छे लेवल पे ग्रो करता हुआ दिखाई दे रहा है। अब वहां पे एक रील वायरल हुई, या रील और शॉर्ट दोनों साइड पे वो कंटेंट वायरल हुआ। पता क्या सपना क्या था Video? सपने। देखिए किसी ने वो वाली Video, सपने क्यों आते हैं, आपके सपनों का क्या मतलब है, आप कैसे सोते हो। अगर आप ऐसे सोते हो ना तो आप ना ऐसे हो, अगर आप ऐसे सोते हो ना तो आप ऐसे हो। अब कितना रिलेटेबल कंटेंट है ये, सब सोते हैं, सब देखना चाहते हैं भाई मैं सोता हूं मैं कैसा हूं। अब मैं तुमको बोलूं भाई तुम्हारा फेस तुम्हारे बारे में सब बता सकता है। जिनकी नाक ना लंबी होती है ना वो ऐसे होते हैं, जिनकी आईब्रोज जुड़ी होती है ना वो ऐसे होते हैं। तुम तो कहोगे भाई यही तो जानना था। एक जगह पे सुपर टेक्निकल कंटेंट है, तुम ऑफिस से थक के आए हो, कॉलेज से थक के आए हो, जिंदगी की टेंशनें चल रही है तुम्हारी लाइफ के अंदर, तुम आगे सुपर टेक्निकल कंटेंट देखना पसंद करोगे, ये जो मजे चल रहे हैं, मजे चल रहे हैं। तो यही रीजन है कॉमेडी चलता है। तो आपको केपीआई समझना है पहला। तो अगर आपका व्यूज होगा तो उसकी वजह से आपके पास में सब्सक्राइबर्स भी ऐड होंगे और धीरे धीरे आप पैसा भी कमाने लग जाओगे। ये चीजें हैंड इन हैंड चलने वाली है। दूसरा केपीआई हो सकता है हमारा कम्युनिटी क्रिएट करना। कम्युनिटी क्रिएट करने का मतलब सब्सक्राइबर्स नहीं है, कम्युनिटी क्रिएट करने का मतलब है एक एक्टिव बेस इकट्ठा करना जो कि लाइक एक टाइप की सिमिलर प्रॉपर्टीज रखता है। वो ऑडियंस कम हो सकती है। मैं एक टाइप का कंटेंट बनाता हूं जहां पे मैं जापानीज समुराई तलवार सिखाता हूं, मैं दिखा रहा हूं मैंने तलवार बनाई, आओ मैं इसकी धार लगा रहा हूं, आओ इस तलवार से ब्लेड काट के देखते हैं, इस तलवार से आप चैन काटेंगे, आज इससे लकड़ी काटेंगे। तो मैं प्योर कंटेंट बना रहा हूं समुराई तलवार के ऊपर, कौन लोग देखेंगे? हो सकता है स्टार्टिंग में वेले लोग देखें क्योंकि लोग जेसीबी की खुदाई भी देखते हैं, but over the period of time हम देखेंगे हमारे पास में एक नीच इकट्ठी हो जाएगी जो एक्चुअली प्रेस करते हैं समुराई तलवार को, है ना। हो सकता है वो पूरी दुनिया के अंदर एक हजार लोग ही हो, बट जो लोग समुराई तलवार को प्रेस करते होगे, मैं ऐसा मान के चलता हूँ, वो बहुत हाई टिकट लोग होने वाले हैं। कोई नॉर्मल बंदा नहीं होगा, बढ़िया बंदा ही होगा। तो क्या मैं एक इवेंट कर सकता हूँ जहाँ पे डिसिप्लिन के बारे में सिखाया जाए, यूजिंग जापानीज समुराई कैसे रहते थे, जो कि कैलिफोर्निया में होने वाला है, जिसकी एक टिकट शायद दस हजार डॉलर की होगी, जहां पे आपको हम स्टे भी देंगे। बन गया ना रेवेन्यू। तो तुमको ऐसा लगता है कि उस एक हजार से कुछ नहीं होगा, उस एक हजार से समुराई तलवार जिसके लिए तुम हंस रहे थे उसमें रेवेन्यू बन रहा है। तो कम्युनिटी भी बहुत ही खतरनाक चीज है जिसको मुझे लगता है कई लोग ढंग से समझते नहीं है। तो कम्युनिटी बनाने का एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, हमेशा सिमिलर कंटेंट बनाना है। अपना केपीआई डे वन पे डिफाइन कर लेना है। आज, आज ये नहीं करना यार व्यूज नहीं आ रहे यार, आज मैं कुछ और बनाऊंगा। अब जैसे हम लपास वॉइस पे business न्यूज डाल रहे हैं तो business न्यूज डाल रहे हैं, जिसको business न्यूज देखनी है, जो ट्रेडिंग करता होगा या जिसको business के अपडेट की जाननी है, मैं सिर्फ उसी के लिए कंटेंट बना रहा हूँ, रोज आ रहा है वो कंटेंट। वो व्यूज कम ही आएंगे बट वो एक कम्युनिटी बन चुकी है जिसको मैं कभी भी मोनेटाइज कर सकता हूँ। वो एक बहुत ही कोर है, पूरी इंडिया के अंदर जितने लोग हैं जो हिंदी जानते हैं और जो ऐसे हैं वो मुझे देख रहे हैं। समझो कितनी बड़ी कम्युनिटी वाला सीन हो गया है। अभी हम हजार लोगों की बात करके चल रहे हैं, वहां पे मेरे पास तीस हजार से चालीस हजार के बीच में व्यूज आ रहे हैं, तो कितनी बड़ी कम्युनिटी बन गई। तो कम्युनिटी दूसरा केपीआई है। तीसरा केपीआई है हमारा पर्सनल ब्रांड बनाना। अब पर्सनल ब्रांड मैं कहता हूं थोड़ी सी और अलग चीज है। पर्सनल ब्रांड का मतलब क्या है, तुमको लोग जाने एक चीज के लिए। कम्युनिटी का मतलब था सेम लोगों को हमने इकट्ठा किया एक जगह पे। यहां पे मैं बात कर रहा हूं तुमको लोग एक स्पेसिफिक चीज के लिए जाने। जैसे मैं मैंने ये 2017 में डिसाइड किया था कि मेरे को अपनी पर्सनल ब्रांडिंग करनी है बीइंग अ डिजिटल मार्केटर। बात करता हूं, कोई भी मेरे को बोले मैं डिजिटल मार्केटर हूं, मैं एक एजेंसी रन करता हूं, तो मैंने एक कांस्टेंट एफर्ट डाला अपनी पर्सनल ब्रांडिंग के लिए कि भाई मैं एक एजेंसी ओनर हूं, मैं एजेंसी ओनर हूं, मैं digital marketing करता हूं, मैं ये करता हूं। तो मैंने उसकी रिगार्डिंग कंटेंट बनाना शुरू किया, मैंने उसके रिगार्डिंग कोर्सेज किए, मैंने कहीं ना कहीं एजेंसी का भी अपना शोर मचाना शुरू कर दिया, एजेंसी करता हूँ मैं, एजेंसी है मेरी, एजेंसी है, इतने टाइप से एजेंसी कर रहा हूँ। तो एक दिमाग में साइकोलॉजी क्रिएट होनी शुरू हो गई। marketing के टर्म्स में इसको कहते हैं पोजिशनिंग करना, लोगों के दिमाग में छा जाना एक स्पेसिफिक टॉपिक को लेके, ठीक है। तो ये तीनों चीजें अलग अलग केपीआईज है। पैसे चाहिए तो व्यूज लेके आओ, बात खत्म। कम्युनिटी डे वन पे पैसा नहीं देगी, पर्सनल ब्रांड बिल्कुल भी नहीं देगा, बट पर्सनल ब्रांड से तुम जो मोनेटाइजेशन कर सकते हो तुम सोच भी नहीं सकते। कोई एग्जांपल बताऊं तुमको डराने वाला, ओला की बात करके चलते हैं। ओला गाड़ी चल रही है, सब कुछ सही चल रहा था। ओला ने भी रिसेंटली फंडिंग रेस करी ओला इलेक्ट्रिक के लिए। पहला राउंड वन बिलियन डॉलर का, मतलब आठ हजार करोड़ के आसपास का। तो पहले राउंड के अंदर उन्होंने आठ हजार करोड़ रुपया इकट्ठा कर लिया। एक मतलब अपनी कंपनी की वैल्यू कर दी उस बंदे ने। क्या किया था? कुछ भी नहीं किया। सर मैं प्लान कर रहा हूं फैक्ट्री लगाने का।
क्यों? क्योंकि पर्सनल ब्रांड है। सैम ऑल्टमैन, जिसको सीईओ ऑफ द ईयर मिला है, सैम ऑल्टमैन ने पिछले दो तीन साल के अंदर अपनी कंपनी अस्सी बिलियन पे ले गया है। कैसे? पर्सनल ब्रांड के चक्कर में। एलॉन मस्क क्या कर रहा है? टेस्ला बेच रहा है। टेस्ला बहुत बढ़िया होती है, ओ है ना? कितने लोगों ने यार टेस्ला चलाई है? मैं यूट्यूब पर भी बोल रहा हूँ, बताओ कितने लोगों ने चलाई है टेस्ला? बट सबको लगता है टेस्ला तो बहुत अच्छी है, बहुत टेक में एडवांस है। पता है तुमको? चलाई है तुमने कभी? तुम्हारे किसी रिश्तेदार ने चलाई है जो तुमको पता है टेक में एडवांस है? अब खबरें हैं कुछ, मैं बताता हूँ। एक बंदा टेस्ला लेके निकला शोरूम से नई, उसने हाईवे के ऊपर गाड़ी निकाली, उसने तेज करी, छत उड़ गई। रियल स्टोरी बता रहा हूँ, छत उड़ गई। एक बंदा लेके आया गाड़ी, उसने अपने गैराज में खड़ी करी, उसने दूर से देखा, उसको पता लगा बोनट ही टेढ़ा है मेरा। एक गाड़ी लेके आया, एक हफ्ता हुआ उसके आगे की लाइट नहीं काम कर रही। ये रियल स्टोरी बता रहा हूँ तुमको, तुमको पता है बारे में? तुम तो सोच के बैठे भाई टेस्ला तो बहुत सही है, है ना? तो सारा गेम है पोजिशनिंग का। पर्सनल ब्रांड इतनी बड़ी चीज बन जाती है कि पीछे की बहुत सारी चीजें छुप जाती है। आज हम ये बोलते हैं एलॉन मस्क की एक कंपनी है, कंपनी क्या करती है हमको कुछ नहीं पता है। एलॉन मस्क ने इसमें इन्वेस्ट कर रखा है। तो पर्सनल ब्रांड मतलब ये जो ऑर्डर लिखा है ये उसी लेवल पे ऑर्डर है जिस लेवल पे हायरार्की है। व्यूज केपीआई है तो बहुत जल्दी अचीव किया जा सकता है, बहुत आसानी से अचीव किया जा सकता है। कम्युनिटी बिल्ड करने में टाइम लगेगा और पर्सनल ब्रांड उतना ही टफ है। तो पर्सनल ब्रांड से मोनेटाइजेशन कब बनेगा तुमको नहीं पता है। कम्युनिटी से रिलेटिवली आसान है, व्यूज से और ज्यादा आसान है। तो व्यूज से तुम जल्दी कर लोगे, व्यूज से शायद तुम्हारा फैन बेस बन जाएगा जल्दी, तुम रोड पे घूमोगे तुमको लोग घेर लेंगे, सब कुछ हो जाएगा, बट शायद पर्सनल ब्रांड नहीं बन पाओगे। तो तुमको अपना केपीआई खुद डिसाइड करना है और एक ही केपीआई डिसाइड कर सकते हो, बात खत्म। मैं व्यूज भी लेके आऊंगा, मैं पर्सनल ब्रांड भी बनूंगा, मैं कम्युनिटी बनाऊंगा, ऐसा कुछ नहीं होता है, ये नाम की कोई चीज नहीं होती है। सेकंड स्टेप क्या है, वो है नीश सिलेक्शन। नीश सिलेक्शन मतलब मैं किस टाइप का कंटेंट बनाऊं। केपीआई डिसाइड हो चुका है, तुमने शायद व्यूज डिसाइड कर लिया, कुछ भी कर लिया। अब दूसरा है नीश, मैं किस टाइप का कंटेंट बनाऊं जो चलेगा। तो ये है रूल जो दुनिया बताती है, फोटो देख लो, जहां पे कहा जा रहा है कि भाई पैशन, स्किल एंड डिमांड, मुझे उस चीज में मजा आना चाहिए या मुझे उस चीज का स्किल भी होना चाहिए और मार्केट में उसकी डिमांड भी होनी चाहिए। तो ये तीनों चीजें जब कोलाइड करें तो उस पर कंटेंट बना लूं। मुझे लगता है सब झूठ है। अगर तुम एक स्मार्ट मार्केटर हो प्लस तुम एक अच्छे एक्टर हो तो तुम कुछ भी पुल ऑफ कर सकते हो। सबसे बड़ा एग्जांपल देता हूं, Sahil Khanna टॉक शो शुरू किया जहां पे एस्ट्रोलॉजी का कंटेंट बना रहे हैं। वास्तु क्या होता है, न्यूमरोलॉजी क्या होती है, ये क्या होती है, वो क्या होती है। मैं वो बंदा जिसने 2009 में एजेंसी शुरू करी थी, शादी के बाद पहली बार हवन कराया ऑफिस में। मतलब मैं ये बात कर रहा हूं अभी, मतलब 12 साल से मेरे ऑफिस में हवन नहीं हुआ, अभी तक मेरे ऑफिस में मंदिर नहीं है।
मैं वो बंदा जो कहता है <laughs> वो बंदा कंटेंट बना रहा है, क्यों बना रहा है? व्यूज के लिए। मेरा केपीआई बदल गया। अगर तुम पर्सनल ब्रांड बनना चाहते हो तो ये रूल काम करेगा। तुम कम्युनिटी बनना चाहते हो तो मुझे लगता है तुम्हारा पर्सनल ब्रांड होना जरूरी नहीं है, तुम पैसे फेंक के लोग भी ला सकते हो। देखो, तुमको ऐसा लगता है कि बहुत सारे बड़े क्रिएटर्स वीडियोस बनाते हैं, उनको पता होता है। बड़े क्रिएटर्स की बात कर रहा हूं मैं, अपनी बात नहीं कर रहा। देखो, मैं तुम्हारे सामने अभी ऐसे ही कर रहा हूं, पीपीटी बनी हुई है तो मेरी वीडियोस ऐसी बनती है। बट बहुत सारे क्रिएटर्स, बड़े बड़े creators word to word script teleprompter पे पढ़ के बोलते हैं। एक स्क्रीन होती है, उस स्क्रीन पे कंटेंट चलता है और वो ऐसे पढ़ते हैं, और भाई आज तो आग लगा देंगे, ये भी लिखा हुआ वहां पे। तुमको लग रहा है कि वो बंदा बोल रहा है पर वो लिखा हुआ है वहां पे। मतलब मैं कह रहा हूँ top of the top creators teleprompter से काम कर रहे हैं इंडिया के अंदर। तो अगर टेलीप्रॉम्प्टर से काम करना है तो कम्युनिटी बिल्ड करी जा सकती है, अगर हमारे पास में एक अच्छा स्क्रिप्ट राइटर हो तो। जो वर्ड बोलने हैं वो कोई लिख के दे दे, मैं तो पढ़ के अच्छी एक्टिंग करके काम कर ही दूंगा। पर्सनल ब्रांड तभी कर सकते हो जब तुमको उसका स्पेशलाइजेशन हो। क्यों? अब मैं आ गया, मैं तो टेलीप्रॉम्प्टर से पढ़ के कंटेंट बोल रहा था, तुमने कोई क्वेश्चन पूछ लिया, अब मुझे वो पता नहीं, कलेश हो जाएगा तो बड़ा ब्रांड खराब हो जाएगा। तो इसलिए पर्सनल ब्रांड में नहीं करता है। व्यूज के अंदर तो कुछ भी करो, व्यूज, व्यूज के अंदर मैं कहता हूँ सबसे अच्छी नीश ही podcast है। मेरे को आता ही नहीं एस्ट्रोलॉजी, मेरे को आती नहीं थी। टॉप एस्ट्रोलॉजर बुलाए, सामने बिठाए, वही बोलेंगे मैं तो खड़ा हूँ, हाँ ठीक है, वो ओके, वो अच्छा, ओ हो गया का। तो मेरे पास कोई एक्सपर्टीज नहीं है, सामने वाले ने मेरा कंटेंट, सामने वाले से मैंने कंटेंट लेके व्यूज ले आया। तो अगर तुम्हारा केपीआई व्यूज है तो मैंने पूरी इंडस्ट्री को समेट दिया है कुछ कैटेगरीज के अंदर। एबीसीडी सबको आती है ना, अब एबीसीडी अगर कंटेंट क्रिएशन की बात करके चले तो बदल चुकी है। ए फॉर एस्ट्रोलॉजी, ये वो कंटेंट है जो चलते हैं इंटरनेट के अंदर आज के टाइम पे, जिसका मैं कहूंगा डिमांड सबसे ज्यादा है। B Bollywood, C cricket, D devotion भक्ति, ठीक है, ई एंटरटेनमेंट, कॉमेडी वगैरह वगैरह। एफ फैशन, फैशन के अंदर मैं मेकअप भी कंसिडर करके चल रहा हूं, कपड़े वपड़े भी कंसिडर करके चल रहा हूं। और लास्ट में जी है जियो पॉलिटिक्स। तुम इसके नीश के बाहर में कोई भी इंडिया का बड़ा चैनल बता दो जो हो, ये जो नीश है यही नीश है जो इंडिया में चलती है, बात खत्म। सबसे बड़ी एस्ट्रोलॉजी है, तो हमने सबसे पहला ए पकड़ा और कंटेंट क्रिएशन शुरू कर। तो अगर कोई बोलेगा कि हमारे सब्सक्राइबर्स क्यों बढ़े, सब कुछ क्यों बढ़ा, भाई सेम लॉजिक तो हम अपने मेन चैनल पे भी लगा रहे हैं, सेम लॉजिक हम लपास वॉइस पे भी तो लगा रहे हैं, बट वो, वो चैनल क्यों बढ़ गया? क्योंकि उसकी डिमांड ज्यादा थी।
हमने पहले डे वन पे ही केपीए अपना चेंज कर दिया। जो मेन चैनल है Intellectual indies जो अब Sahil Khanna हो चुका है, वो पर्सनल ब्रांडिंग के अराउंड है। लपास वॉइस हम कम्युनिटी के अराउंड कर रहे हैं। और जो Sahil Khanna टॉक शो है वो हमने व्यूज के लिए की है। तो मैंने तीन बड़े एग्जाम्पल्स खुद से अपने आप में, मार्केटर हूं ना, मार्केटर की सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है उसको एक्सपेरिमेंट करने में बहुत मजा आता है। तो हमारी कंपनी का एक वो भी है स्लोगन भी, एक्सपेरिमेंट एंड मेजर। एक्सपेरिमेंट करो, फिर देखो कैसे काम कर रहा है और मजा करो। अभी हम एक ऐप बना रहे हैं एस्ट्रोलॉजी के अराउंड। क्यों? क्योंकि मुझे ऐसा लगता है मुझे न्यूमरोलॉजी समझ में आ गई है पूरी। मैं किसी के बारे में भी कुछ भी बता सकता हूँ यूजिंग न्यूमरोलॉजी विद इन थोड़े देर में, और वो काम कर रही है। मैं वो बंदा जो बिलीव नहीं करता, उसको लग रहा है यार ये चीज़ तो काम कर रही है, ऐसे कैसे हो सकता है। तो अब मैं करने वाला हूँ एक बहुत बड़ा मास एक्सपेरिमेंट, जहाँ पे हम एक फ्री ऐप बनाएंगे, जहाँ पे फ्री में न्यूमरोलॉजिकल प्रेडिक्शन देंगे लोगों को फ्री में। बट वो न्यूमरोलॉजी प्रेडिक्शन लेने के लिए तुमको कुछ कॉइन्स अर्न करने पड़ेंगे। कॉइन्स कैसे करने पड़ेंगे? क्वेश्चन के आंसर देके। तो क्या होगा, तुम क्वेश्चन के आंसर दोगे, मेरे पास एक डेटा बैंक बन जाएगा कि भाई ये लोग ऐसे होते हैं, और जो आंसर मेरे को दिखाना है वो डिफॉल्ट वाला वो तो दिखाऊंगा ही। तो तीन महीने चार महीने जब मेरे पास में दो लाख का डेटाबेस इकट्ठा हो जाएगा, दो लाख लोगों का, तब मैं खुद से एनालाइज करूंगा कि क्या एक्चुअली न्यूमरोलॉजी काम करती है या फिर नहीं करती है। करूँ एक फन एक्टिविटी, कोई भी आ जाए, जो भी चाहो, जो भी चाहता है अपने बारे में जानना साहिल बाबा से। देखो मैं जानता नहीं उसको, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ क्या है?
One October two thousand three.
One October, ठीक है। आइडली तू business करना चाहता है, ठीक है, एंटरप्रेन्योरशिप की इसकी सोच है, ठीक है, और मैं हवा में नहीं पेल रहा हूँ, बेस्ड ऑन लॉजिक बता रहा हूँ। तू थोड़े से अपनी चलाने वाला बंदा भी है, देखो शरीर से नहीं लग रहा है, डोमिनेटिंग नहीं है, ठीक है, शरीर से मैं कोई बॉडी, ये marketing साइकोलॉजी वाली बात नहीं कर रहा हूँ, तू डोमिनेटिंग भी है। और पूरी डेट बता अपनी क्या है? वन अक्टूबर इलेवन, आगे
One ten two thousand three.
Two thousand three, five, तो five plus eleven is sixteen, seven आ गया। ये बंदा स्पिरिचुअल है, तूने तो कुछ पहने, अच्छा पहन रखा, ठीक है पहन रखा। ये बंदा स्पिरिचुअल भी है। और ये देखो, ये, ये मैंने इससे नहीं बताया है, तुम देख लेना Video के अंदर सेवन मतलब होता है, तो ये बंदा स्पिरिचुअल भी है। इतना बड़ा तुक्का कैसे लग सकता है ये बताओ ना। तो मेरा तो दिमाग ही खराब हो गया जब से मेरे को न्यूमरोलॉजी समझ में आई है ना। मैं तो कुछ भी, मतलब पहले क्या होता था, बीइंग अ मार्केटर एक फन चीज थी मेरे लिए, मैं लोगों को देख के जज कर लेता था ये बंदा ऐसा है तो ये ऐसा होगा ऐसा होगा। सिक्सटीन Personality टेस्ट पढ़ा किसी ने? तो मैं उसमें भगवान हूं, ये मान के चलो। मैं किसी को भी देख के उसकी Personality टाइप निकाल लेता हूं विद इन टू मिनट्स। तो मैं बहुत अच्छा हूं इस मामलों में। तो अब मुझे न्यूमरोलॉजी भी आ गई, मेरे को तो ऐसा लगने लग गया भाई अब तो भाई किसी का कुछ भी कर सकते हैं। ये बताओ तेरे का ये साल कैसा जाएगा, बताओ। ये साल चलो, पिछला साल कैसा गया होगा, है ना? तुक्का तो यही लगेगा ना, अगर तुक्का तभी तो प्रेडिक्ट कर पाओगे। क्या था तेरी डेट ऑफ बर्थ? वन अक्टूबर, इलेवन था, टेन था ना, इलेवन आ गया, टू प्लस एट। पिछले साल तूने कुछ नया शुरू किया है, एज देख के तो नहीं लग रहा इसकी शादी हो रखी है। नॉर्मली, अच्छा सॉरी, ये साल, इस साल तो नया शुरू करेगा, इस साल ये कुछ नया शुरू करेगा और आ, इस साल इसकी शादी हो सकती है, पर लग तो नहीं रहा शादी होगी। मतलब वन वाला इज समथिंग न्यू, वो न्यू business होता है, बच्चा होता है, शादी होती है। तो इसको देख के मैं कह रहा हूं इसका बच्चा बच्चा तो नहीं होगा, तो मैं कह रहा हूं ये business शुरू करेगा इस साल। देख लेते हैं। पिछला साल पता कैसा गया था इसका, तूने बहुत ट्रेवल किया था, साइंस तो लग रही है कुछ ना कुछ ना, तो मेरे को ये चीज बहुत टेम्प्ट करने लग गई। तो मैंने एक्सपेरिमेंट मेजर, मैं यहां आके तुम्हारे सामने एक्सपेरिमेंट कर रहा हूं लाइव ऑन कैमरा। मुझे इस लेवल का बिलीव आ गया है कि भाई अगर ये साइंस है तो ये हर एक के लिए काम करनी चाहिए और मैं किसी को भी लाके कुछ भी कर सकता हूँ। Third step, audience persona. Marketing में भी पढ़ा होगा तुमने। तो हमको क्या करता है, हमको कम से कम दस मिनट देने अपने आप को और इमेजिन करता आंख बंद करके जो मेरी ऑडियंस है, जो मुझे देखेगी वो कौन होगी, कहां रहती होगी, कैसे कपड़े पहनती होगी, जेंडर क्या होगा, बोलने का स्टाइल क्या होगा, इमेजिन करो उनको, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं ऑडियंस पर्सोना क्रिएट करना। तो आइडियली तीन पर्सोनास क्रिएट करने हैं तुमको, बस सिर्फ तीन। एक मेल कर लो, एक फीमेल कर लो, एक डोमिनेटिंग कर लो। डोमिनेटिंग जैसे आ, मैं मान के चलता हूं मेरा पर्सोना वो है जो business ओनर है। अब वो मेल भी हो सकता है, फीमेल भी हो सकता है, तो दिस इज डोमिनेटिंग। अब मैं एक पर्सोना क्रिएट करूंगा जो मेल है, वो कैसे होगे, कैसे कपड़े कपड़े पहनते होगे, कहाँ बैठे होगे, क्या करते होगे, फीमेल कैसी होगी, ठीक है। तो मैं तीन पर्सोनास क्रिएट करूंगा डिटेल के अंदर, जितना डिटेल हो सकता है। चाहे मैं उनका इनकम लेवल निकालूं, हो सके तो उनकी लोकेशन, कपड़े पहनने का तरीका, बोलने का स्टाइल या कुछ भी। नेक्स्ट स्टेप, Personality क्रिएट करना। अभी मेरे को समझ में आ गया मेरी ऑडियंस कौन है, तो यहां पे मेरा एक्टर आने वाला है। मैं अगर मैं अपने तुमको अपना बैकग्राउंड बताता हूं, मैंने एमबीए करी है, मैं एक कंपनी में marketing हेड भी रह चुका हूं। तो marketing हेड जब होता था तो मैं एप्पल के इंडिया के डिस्ट्रीब्यूटर से मिल रहा हूं। तो आपको कैसी मीटिंग्स करनी होती है, hi sir this is Sahil from this, ये वो फलाना फलाना, एकदम प्रोफेशनल, एकदम तमीज से, आपका वॉक भी ऐसा होगा, hi Sahil have a seat, देख के बैठना है, बहुत सारी चीजें एकदम सोच समझ के करनी है, मतलब ये मान लो एकदम क्लासी वाली फील करनी है अपने आप को। और तुम अभी देखा होगा तुमने मेरे को भाई से चढ़ गया, कहीं से बैठ जाओ, कुछ भी कर लो, रिलेटेबल Personality बनना है। तो मैंने अपनी ऑडियंस को घोल के पी लिया है।
तो मैं वो Personality बन गया हूँ जो मेरी ऑडियंस जानना चाहती है, जो जिससे वो रिलेट कर सकती है। स्टार्टिंग में मेरे को दो महीने फेक करने में लगे, जेन्युइनली बोलूँगा, मेरे लिए बहुत टफ था शर्ट छोड़ के टी शर्ट्स में आना, मेरे लिए बहुत टफ था ये चीज़। बट दो महीने के बाद में वो चीज़ नेचुरल हो गई। अब तो मुझे रेलवे में मिलोगे मैं वैसा ही हूँ। तो Personality को अगर मैं टुकड़ों में तोड़ूं तो ये टुकड़े हैं उसके। सबसे पहले tone, what is tone? Style of बोलना। अब भाई बात सुन, इधर आ, this is tone. Hi guys, my name is Sahil Khanna, this is tone. बोलने का स्टाइल, दिस इज टोन. मतलब भाई यहाँ पे टोन वो वाली बात नहीं कर रहा हूँ कि स्टाइल कैसा है, कि ह्यूमरस है क्या है, यहाँ पे मैं टोन बोल रहा हूँ बोलने का। ये अगला है लैंग्वेज। तुमको अपनी ऑडियंस की लैंग्वेज समझनी है। अगर आज के टाइम पे मैं कहीं पे भी इवेंट पे जाता हूँ, मैं वीडियोस बनाता हूँ, मैं मेक श्योर करता हूँ मैं हिंदी में बात करूँ। क्यों? क्योंकि मैंने डिसाइड कर रखा है मेरी ऑडियंस हिंदी ही जानती है, मेरी ऑडियंस हिंदी से रिलेट करेगी, इंग्लिश से रिलेट नहीं करेगी। एक अंकल शायद गले में बैठे हुए हैं, उनका बेटा साथ में बैठ के पापा को दिखा रहा है, पापा ये देखो अपने को यही करना है। तो मैंने ये अपने दिमाग में इमेज बना ली है। थर्ड लुक, लुक्स भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। एक भी मैंने किसी की Video देखी, वो कहता कि भाई जो अमीर लोग होते हैं ना वो नॉर्मल कपड़े पहनते हैं, है ना? क्यों पहनते हैं? रिलेटेबल बनने के लिए, ठीक है। तो सारा गेम है रिलेशन का। तो अगर तुम्हारी लुक तुम्हारी टारगेट ऑडियंस से रिलेट करने लग जाए तो काम हो जाएगा। अब मैं देखो आपको कुछ वो बताता हूँ marketing वाला सीन। अगर मुझे मैम के दिमाग में इंप्रेशन बनाना है ना, तो मेरे को hi ma'am how are you ऐसे बात करनी है मैम, ठीक है। ये क्लियर कर बता रहा हूँ, दिस इज आपको अपनी ऑडियंस को समझना सीख लेना है और आपको उनके हिसाब से बोलना शुरू कर देना है। लैंग्वेज भी वैसे यूज करनी है। अगला है स्टोरी। ये इज बहुत बड़ा गेम जो मैं तुमको शायद कैमरे पे पहली बार बता रहा हूँ। हर एक बंदे की लाइफ में ना दस चीजें होती है, बट क्या उनको दसों चीजें सबको बतानी है? marketing का एक कंसेप्ट होता है फ्रेमिंग। मैं जो जो चीजें लोगों को बताऊंगा उसके हिसाब से लोग अपनी एक इमेज बना लेंगे मेरे बारे में। क्या मेरी लाइफ में कोई फेलियर नहीं आया होगा? क्या मेरी लाइफ के अंदर कभी मुझे कोई धोखा नहीं मिला होगा? बट मैं नहीं पोजीशन करूंगा क्योंकि एक इमेज खराब हो जाएगी। मैं क्या पोजीशन करूंगा कि भाई अभी छह महीने पहले मैंने अपनी कंपनी सौ करोड़ से ऊपर की बेची है, मेरे अकाउंट में ना इतना पैसा पड़ा है इस एज के अंदर कि अब मैं काम करूं या ना करूं कोई फर्क नहीं पड़ता। ये जो कॉन्फिडेंस आ रहा है ना वहीं से आ रहा है, पैसा बहुत पड़ा है। बट उसके लिए मैंने चौदह साल कितनी मेहनत करी है। मैं सुबह ऑफिस नौ बजे जाता था, रात को ग्यारह बारह बजे आता था, सैटरडे संडे मेरा ऑफ भी नहीं होता था। तीन महीने के बाद मैं कई बार सिर पकड़ के बैठा रहता था, यार तबीयत खराब हो गई, तबीयत खराब, पर किसी को बताऊंगा नहीं ना वो कहानी। मुझे सिर्फ वही कहानियां बतानी है जो मेरे लिए स्टोरी क्रिएट कर पाए। अगला है वाइब। वाइब भी एक Personality का पार्ट है। अब वाइब को मैं कहता हूं हमारी बॉडी लैंग्वेज, बॉडी लैंग्वेज मतलब हमको कभी भी किसी बंदे से अच्छी वाइब आती है ना, वो वाइब ना हमेशा उसकी बॉडी लैंग्वेज से आती है। और भाई क्या हाल है, बस मजे, हाय हाय, ये जो जो भी हो रहा है ना, दिस इज बॉडी लैंग्वेज। हमेशा वाइब जो भी हम कहते हैं वो सिर्फ बॉडी लैंग्वेज से आती है। तो हम अपनी बॉडी लैंग्वेज को भी अपनी ऑडियंस के हिसाब से चेंज कर सकते हैं और उसके हिसाब से वाइब बना सकते हैं। और लास्ट इज पोजिशनिंग। पोजिशनिंग मैं हमेशा लिखता हूँ, इसलिए पोजिशनिंग है क्योंकि मेरा फेवरेट वर्ड है। पोजिशनिंग मतलब किसी के दिमाग में छा जाना, उसके दिमाग को कैप्चर कर लेना जैसा तुम करना चाहते हो। अब बात करते हैं हम प्री प्रोडक्शन के बारे में। अभी तक हमने कंसेप्ट के बारे में बात करी थी। प्री प्रोडक्शन का मतलब क्या हुआ, हमको शूट करने से पहले, कोई भी podcast करने से पहले प्लानिंग करनी है, किस तरीके से हमको एग्जीक्यूट करना है, कौन से गेस्ट लाने हैं, तो उसको सब कुछ समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले चीज हमको अपने गेस्ट की लिस्ट बनानी है कि किन किन को मैं लाना चाहता हूं अपने podcast के अंदर। अब जैसे एग्जांपल के लिए मैं अपनी बात करके चलूं तो जब मैंने फाउंडर अनफिल्टर्ड की शुरुआत करी थी तो मैंने कुछ सौ डेढ़ सौ मेल भेजे होंगे, तब जाके एक दो लोगों ने इंटरेस्ट दिखाया था। फिर मैंने उनको एक्सप्लेन किया, उसके बाद में फिर हमारा एक शूट फाइनल हुआ था। फिर एक दो लोगों को और भेजा, ऐसे करके तीन शूट मेरे फाइनल हुए थे। जब पहली Video लाइव हुई उसके बाद में मेरे पास में लोगों के येस आने शुरू हुए। तो स्टार्टिंग के अंदर बहुत ज़्यादा मान के चलो रेजिस्टेंस होती है लोगों को आपके पास आने की। और ये मैं तब की बात कर रहा हूँ जब आठ लाख के आसपास सब्सक्राइबर्स थे मेरे चैनल के। आठ लाख में भी इतना रेजिस्टेंस आ रहा था लोगों को लाने का। आज तो ये मान के चलो रिलेटिवली आसान हो गया है क्योंकि सबको पता है podcast क्या होता है, ये इंटरव्यू क्या होता है। मैं उस जमाने में इसको शुरुआत कर रहा था जिस टाइम पे ये एंटरप्रेन्योरशिप podcast नाम की चीज़ नहीं हुआ करती थी। शार्क टैंक से पहले, कोविड से पहले वाली ज़माने की बात कर रहा हूँ। उस ज़माने में मैं शुरू कर रहा था। उस टाइम पे एक्सप्लेन करना कि मैं खुद क्या प्लान कर रहा हूँ वो बहुत मुश्किल था, बट फिर भी लोगों ने हम पे ट्रस्ट किया, लोग आते चले गए। यहाँ पे मैंने एक गलती क्या करी थी, जब मैंने स्टार्टिंग की लिस्ट बनाई ना, तो मैं दो बहुत बड़े लोग हैं जिनसे इंस्पायर्ड था, एक थे मुकेश अंबानी, एक थे शाहरुख खान। तो मैंने सबसे पहला मेल इनको डाल दिया कि भाई मैं आपके काम से बहुत इंस्पायर्ड हूँ, ये वो, मैं चाहता हूँ कि आपके साथ में एक शूट करूँ जहाँ पर मैं ऐसा जान पाऊँ। शाहरुख खान को मैंने बोला कि मैं business side of Shahrukh Khan दिखाना चाहता हूँ, कितने बड़े बिजनेसमैन है, सबके सब आपको किंग खान की तरह जानते हैं बट आपका business इंटेलेक्ट नहीं जानते, ये वो फलाना गाना। मुझे लगा उनका रिप्लाई आएगा, वो मेरा ही वेट कर रहे थे, बस कोई रिप्लाई नहीं आया। मुकेश अंबानी जी को भी ऐसे लिख दिया पर उनकी तरफ से रिप्लाई नहीं आया। ओ मुझे लगा भाई ये दोनों नहीं आए तो मतलब कोई भी नहीं आएगा और गेम खराब है। बट आज मैं जब सोचता हूँ ना तो मुझे समझ में आता है यार मैंने उनको क्या देना था जिसके चक्कर में वो मेरे पास आए। देखो एक मैं उनको कोई मॉनेटरी बेनिफिट कर दूँ, उनको पैसे दे दूँ, वो आ जाए। शाहरुख खान मुकेश अंबानी को पैसे दिखा दूंगा मैं, ठीक है, दूसरा क्या हो सकता है, मैं उनको रीच दे दूं, मैं उनको एक नई ऑडियंस तक लेके जाऊं जहां पर कुछ हो रहा हो। शाहरुख खान और मुकेश अंबानी को जरूरत है क्या मेरी? मुझे उनकी जरूरत है। तो सबसे पहले जिन भी हम गेस्ट को लाते हैं ना, हमेशा हमको विन विन सिचुएशन सोचनी है कि वो हमारे पास आ रहे हैं उनका विन होना चाहिए, और हम उनके पास जा रहे हैं उनका भी विन होना चाहिए। देखो, अगर मैं Video शूट कर रहा हूँ आज के टाइम पे किसी गेस्ट को लेके आ रहा हूँ, तो मैं उसको डिस्ट्रीब्यूशन प्रोवाइड कर रहा हूँ, मैं उसको व्यूज प्रोवाइड कर रहा हूँ, वो नए लोगों तक पहुंच पा रहा है, तो उसके लिए विन है। दूसरी साइड पे मेरे लिए विन क्या है, मेरे को कॉन्टेंट मिल रहा है। अब आज के टाइम पे बहुत सारे ऐसे पॉडकास्टर्स हैं जो बड़े पॉडकास्टर्स हैं, वो लोग 25-30 लाख रुपए तक चार्ज करते हैं एक एंटरप्रेन्योर या एक गेस्ट को लाने का। तो बेसिकली वो एक मिक्स रखते हैं जहाँ पर कुछ पेड रखते हैं, कुछ फ्री रखते हैं, कुछ पेड रखते हैं, फ्री रखते हैं। अभी समझाऊंगा आपको किस तरीके से कंसेप्ट काम करता है। तो स्टेप वन क्या है, यहाँ पर हमको एक लिस्ट बनानी है, और लिस्ट मान के चलो 50-60 लोगों की एटलीस्ट बनानी है अगर आप 10 एपिसोड्स प्लान कर रहे हो, और मैं कहूँगा 100 लोगों की भी लिस्ट बनाओ तो ज़्यादा अच्छा है। तो पहले आप शॉर्ट लिस्ट करो कि इनको लाना चाहते हो। एक चीज़ का ध्यान रखना कि मिक्स रखो। जैसे अगर मैं अपनी बात करके चलूँ, जो मैंने फाउंडर फिल्टर शुरू किया था, तो उसके अंदर अगर मैं सारे डी टू सी वाले लाता तो क्या होता, सिर्फ D to C D to C का बन के रह जाता। मैंने क्या किया, मैं एक को लेके आया जिन्होंने अपनी कंपनी एग्जिट करी थी, एक लेके आया जो कंटेंट क्रिएशन में उस टाइम बडिंग हो रहे थे अंकुर वारिकू, एक को मैं लेके आया जो कि जोश जैसा business बना के बैठे थे, एक मैं डी टू सी ले आया, एक मैं कुछ ले आया, कुछ ले आया, तो अलग अलग टाइप के बंदे लेके आया ताकि अलग अलग टाइप का माइंडसेट आए। तो दिस इज गेस्ट मिक्स. तो हमको गेस्ट मिक्स का ध्यान देना है कि जो जो लोग आ रहे हैं वो मिक्सचर होने चाहिए बहुत सारे लोगों का। तो मैं अगर दूसरे चैनल की बात करके चलूँ, Sahil Khanna टॉक शो की, तो वहां पे भी अगर आप देखोगे हमने मिक्स रखा, एक एस्ट्रोलॉजर लेके आए, एक न्यूमरोलॉजर लेके आए, एक वास्तु वाला लेके आए, कोई लेके आए, कोई लेके आए। उसके बाद में हमने उसको मिक्स एंड मैच करना शुरू कर दिया। स्टार्टिंग के जो 5 एपिसोड थे उनके गेस्ट को लाने में उनको बहुत दिक्कत आई थी। जहाँ पे मेरा एक मेन चैनल था जहाँ पे 1 मिलियन से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स थे, लोग मुझे जानते थे, बट मैं एक नया चैनल शुरू कर रहा था जहाँ पे मुझे कोई नहीं जानता था, एक नई इंडस्ट्री थी मेरे लिए। तो बहुत अच्छी बात थी, 5 लोगों ने मेरे पे ट्रस्ट किया, वो आए। मैं कहूँगा शायद 7 लोगों ने हाँ करी थी, जिसमें से 2 बैकआउट कर गए, उन्होंने कहा तुम होगा। बट हमको अपने आप को हमेशा नीचे बना के रखना है, हम्बल रहना है। हमने 5 किए, आज वो 2 बंदे भी हमारे साथ करना चाहते हैं, बट हम नहीं करना चाहते। तो अब मेन सवाल ये निकल के आता है कि गेस्ट को अप्रोच कैसे करें भाई, लिस्ट तो बना ली, अब जिनको लिस्ट नहीं समझ में आ रही आपको कैसे देखना है, जो भी आप नीश चुन रहे हो उस नीश के बड़े लोगों को लाने की कोशिश करो। अब सिंपल सी बात, मैंने मुकेश अंबानी, क्योंकि मैं business सोच रहा था, मैं मुकेश अंबानी जी को इन्वाइट कर रहा हूँ, वो क्यों आएंगे? तो हमने क्या किया, हमने स्टार्टिंग के लिए रिलेटिवली छोटे लोगों को बुलाना शुरू किया, मतलब छोटे इन द सेंस जो 100 करोड़ की नेटवर्थ टाइप्स रखते हैं, क्योंकि मुझे लगता था कि उन लोगों की पर्सनल ब्रांड नहीं है। आज के टाइम पे बहुत सारे जो एंटरप्रेन्योर्स हैं वो यूट्यूब पे आने शुरू हो गए, पर मैं जब की बात कर रहा हूँ उस टाइम पे उनको कोई नहीं जानता था। तो मैंने उन लोगों को एक फेस देने की कोशिश करी, उनको वॉइस देने की कोशिश करी, तो वो लोग इन्वाइट होने शुरू हो गए। हमने स्टार्टिंग के अंदर अगर आप पहला सीजन देखते हो तो हमने कोई बहुत बड़ी कंपनी, यूनिकॉर्न कंपनी को नहीं लेके आए, बट अगर आप थर्ड सीजन देखते हो तो वहां पे हमने लिस्टेड कंपनी भी करी है, यूनिकॉर्न भी करी है। इसका बहुत बड़ा रीजन क्या था कि हम ग्रो हो चुके थे, हमने प्रूफ कर दिया था।
हमने जब पहला सीजन किया तो हम तीन, साढ़े तीन लाख व्यूज ला रहे थे उस टाइम पे एक एक घंटे की Video के ऊपर। उस जमाने में एक घंटे की Video और वो टाइम पे एक तीन लाख, चार लाख एंटरप्रेन्योरशिप कंटेंट के ऊपर बहुत बड़ी बात हुआ करती थी। तो हमारे लिए बहुत आसान हो गया था बाद के सीजन्स करना, अगर मैं फर्स्ट सीजन की बात करके चलूँ तो। सेकंड सीजन हमने वर्चुअल किया क्योंकि कोविड टाइम था, तो मैं आपको रिकमेंड भी नहीं करता वर्चुअल करने का, मुझे ऐसा लगता है कनेक्ट नहीं बनता है। अगर आप फिजिकली काम कर पाओ तो ज़्यादा अच्छा है। वो मेरे ऑफिस में आ जाए, मेरे स्टूडियो पे आ जाए, या मैं उनके स्टूडियो पे चला जाऊँ, वहाँ से एक अच्छा कनेक्ट बन पाता है। तो आपको क्या करना है, लिस्ट जो बना रहे हो रिलेटिवली छोटे लोगों की बनाओ अगर आप नया स्टार्ट कर रहे हो। अगर आप पहले से ही थोड़े से बड़े हो तो आप रिलेटिवली बड़े लोगों को बुला सकते हो। और कोशिश करो विन विन होना चाहिए। बहुत सारे ऐसे एंटरप्रेन्योर, अगर आप एंटरप्रेन्योरशिप podcast करने का प्लान करो, बहुत सारे ऐसे एंटरप्रेन्योर है जिनको कोई नहीं जानता, जो चावड़ी बाजार मार्केट है, चांदनी चौक मार्केट है, ऐसी हर जगह पे मार्केट है। आप वो मार्केट वाले लोगों को लेके आ रहे हो, उनको कवर कर रहे हो, उनको कोई नहीं जानता था। आप एक नए यूनिक सेगमेंट को टारगेट कर पाओगे। आप म्यूजिक podcast करने का सोच रहे हो तो आप स्टार्टिंग के अंदर ही सोनू निगम मत प्लान करो, स्टार्टिंग के अंदर आप छोटे सिंगर्स को प्लान कर लो, धीरे धीरे करके आप स्केल कर लो। बडिंग सिंगर्स को कर लो जो अभी पॉपुलर ही नहीं हुए, जिन्होंने छोटे छोटे यूट्यूब पे अपने एक दो गाने डाले हैं, उनको ले आओ। तो वो लोग अभी के टाइम पे अटेंशन डिमांड कर रहे हैं और आप उनको अटेंशन दे रहे हो, तो दोनों के लिए विन विन हो जाता है। यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान देना है कि स्टार्टिंग के अंदर जब आप कुछ भी नहीं होगे तो आपको लोगों की लोकेशन पे जाना पड़ेगा। देखो सिंपल सी बात, आपके लिए कोई ट्रैवल करके ले आए, आपके लिए स्पेसिफिकली कोई टाइम निकाले, वो बहुत बड़ी बात होती है। तो स्टार्टिंग के अंदर आप ही उनकी लोकेशन पे जाओ तो इससे अच्छी कोई चीज़ नहीं है। तो बहुत आसान हो जाता है, जो रेजिस्टेंस होती है ना ट्रैवल करने की, वो खत्म हो जाती है, तो हाँ के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब रीच आउट कैसे करना है, मेल के थ्रू करना है। लिस्ट आपने बना ली है, उनकी ईमेल आईडी ढूंढने हैं, लिंक्डइन के थ्रू आप कर सकते हो, बट मुझे लगता है मेल एक बेटर ऑप्शन है। लिंक्डइन भी कर सकते हो, इंस्टाग्राम भी कर सकते हो, अगर आपको लगता है कि वो एक्टिव है वहाँ पर और उतनी रीच नहीं है। अगर मान के चलो मैं किसी को इंस्टाग्राम पे अप्रोच कर रहा हूँ, उसके इंस्टाग्राम पे 300, 500, 600 फॉलोअर्स है, बहुत बड़ा फाउंडर नहीं है और वो एक्टिव भी रहता है, तो अब उसको डीएम करूंगा तो हाई चांसेस है वो रिप्लाई कर देगा। बट अगर कोई बंदे को अप्रोच कर रहा हूँ जिसके 2 मिलियन 3 मिलियन इंस्टाग्राम पे फॉलोअर्स है, तो शायद वो रिप्लाई ना कर पाए। लिंक्डइन पे भी सिमिलरली अगर कोई बहुत पॉपुलर बंदा होगा तो लिंक्डइन पे शायद वो रिप्लाई ना कर पाए। तो जो पॉपुलर लोगों को अप्रोच करना है तो मेल के थ्रू करना है। थोड़े से नॉन पॉपुलर है, बड़े हो सकते हैं, बहुत सारे बड़े लोग नॉन पॉपुलर है जिनके लिंक्डइन पे कोई नहीं जाता। आप सर्च मारोगे तो आपको पता लगेगा पॉपुलर लोग हैं, येट उनके लिंक्डइन के ऊपर 10, 15, 20, 50 लाइक्स ही आ रहे हैं। तो आप उन लोगों को अप्रोच कर सकते हो, वो लोग आराम से आपके पास आने की कोशिश करेंगे, मतलब आप उनके पास जा सकते हो या फिर वो आपकी लोकेशन पे आ सकते हैं। तो मैं आपको कुछ मेल्स दिखाता हूँ जो हमने सीजन 1 के अंदर करे थे, क्योंकि सीजन 2 मैं अगेन बोलता हूँ कि बहुत आसान था, सीजन 3 बहुत ज़्यादा आसान था क्योंकि सीजन 3 तक हमारे पास नेटवर्क्स बन गए थे। पर सीजन 1 की अगर मैं बात करके चलूँ तो आप मेल देखो, स्टार्टिंग का जो सेगमेंट है वहाँ पर हम बता रहे हैं सामने वाले के बारे में कि आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो, कॉन्ग्रेचुलेशंस। जहाँ पे हम कोशिश कर रहे हैं एक रिलेटेबल चीज़ें बनाने की। तो यहाँ पे हम क्या हैक करते हैं कि जो गेस्ट को अप्रोच कर रहे होते हैं उनका ट्विटर देख लिया, थोड़ा सा बाकी चीज़ें देख ली, तो वहाँ से पता लग जाता है उनकी लाइफ में क्या चल रहा है। किसी का कोई बच्चा हुआ है, किसी की शादी हुई है, किसी ने कोई बड़ी चीज़ करी है, जो भी की है, हमने उसको टॉप के अंदर डिस्कस किया, जिससे बंदा कहता है ये तो मुझे जानता है, ये तो मुझे फॉलो करता है। तो यहाँ से एक लाइकेबिलिटी फैक्टर बढ़ जाता है। उसके बाद सेकंड पैराग्राफ के अंदर एक्सप्लेन करते हैं कि हम क्या करने का प्लान कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, हम क्या है वगैरह वगैरह। और थर्ड सेक्शन के अंदर हम एक्सप्लेन करते हैं कि आपके लिए क्या विन होने वाला है इसके अंदर। तो हमने क्या करा था, हमने लास्ट के अंदर बताना शुरू कर दिया था कि भाई हम इतने सब्सक्राइबर्स हैं हमारे, ऐसा है ऐसा है, इतनी रीच आप एक्सपेक्ट करके चलो। जब हम पाँच सात वीडियोस लाइव कर चुके थे तो फिर हमारे लिए एक व्यू काउंट बताना आसान हो गया था कि हमारे पास इतने व्यूज़ ऑन एवरेज आ रहे हैं वीडियोस के ऊपर, तो वो आसानी से विच होती थी। उसके बाद में जब हमारे पास बड़े फाउंडर्स आ गए तो हम कहते थे हमने इनके साथ में भी किया है, तो उनको लगता था अरे इनके साथ भी किया तो कर ही लेते हैं, ट्रस्टेड बंदा ही होगा। तो अगर आप चाहो तो इसी टाइप का मेल बना सकते हो, चैट जीपीटी जिंदाबाद, चैट जीपीटी का यूज़ कर सकते हो, बट मुझे लगता है कि पर्सनलाइज करो तो हाई चांसेस होते हैं कि आपको बंदा रिप्लाई बैक करेगा। तो हमने पर्सनलाइज बहुत ज़्यादा किया। और अगेन मैं बोलूँगा अंत फॉलोअप्स होते हैं, मतलब आप मेल डाल रहे हो रिप्लाई नहीं कर रहे, आप मेल डाल रहे हो रिप्लाई नहीं कर रहे, आपने 10 15 20 मेल डाल दिए, उसके बाद में कोई रिप्लाई आ रहा है और आ रहा है नो, ऐसा भी होता है। हमने ऐसे ऐसे भी इंटरव्यूज करे हैं जहां पर हमने ऑलमोस्ट 20 30 25 फॉलोअप्स लिए, उसके बाद हाँ हुआ है, उसके बाद अलाइन हुआ है, उसके बाद शूट हुआ है। हमने ऐसे भी किए हैं जिन्होंने हाँ कर दिया है, टाइम दे दिया, सब कुछ हो गया है, और एंड मौके पर उन्होंने मना कर दिया, सॉरी नहीं कर सकते। तो एक्सपेक्ट एवरीथिंग, कुछ भी हो सकता है इस इंडस्ट्री के अंदर। बट मुझे लगता है अगेन कि जब आप स्टार्ट कर रहे हो प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट स्टेज के ऊपर हो तो थोड़ा सा मुश्किल होता है, बाद में रिलेटिवली चीज़ें आसान होती चली जाती है। अब जिन जिन लोगों का फाइनल होता जाता है उनके लिए हम एक डिटेल रिसर्च कैंपेन चलाते हैं। ये मैं करता था, ये मेरी टीम नहीं करती थी। जहाँ पर मैं क्या करता था, मैं ना उनका फेसबुक, इंस्टाग्राम, लिंक्डइन, उनकी वेबसाइट सब कुछ चाट लेता, जितना उनके बारे में न्यूज़ डली है, जो भी डला सब कुछ चाट लेता था। तो क्या होता था, शूट करने से पहले मेरे पास में उनकी सारी नॉलेज होती थी। एक बात बताता हूँ, मे, मेरा मानना है कि एक बंदा ना हमेशा से सेम होता है, बस क्या होता है कुछ कंडीशंस होती है जिसकी वजह से वो बदल जाता है। हम कहते हैं एक बंदा भाई पैसे आने के बाद में बड़ा आदमी बनने लग गया, बहुत एटीट्यूड आ गया उस बंदे में, और कई लोग कहते हैं भाई इसके इतना पैसा आ गया अभी तक एटीट्यूड ही नहीं आया। सिंपल सी बात, वो ना जिसमें एटीट्यूड आया है ना वो पहले से ऐसे ही था, जिसमें नहीं आया ना वो पहले से हम्बल था। सीधा सा लॉजिक ये है। बस क्या होता है कि उस टाइम पे जिसमें एटीट्यूड पहले से था वो उस एटीट्यूड को दबा के रखता था, क्योंकि उस वो उस लेवल पे था नहीं, वो बाकी चीज़ों में एटीट्यूड दिखाता होगा बट उस लेवल पे था नहीं, तो वो एटीट्यूड नहीं दिखाई देता था। और जब उस लेवल पे पहुंच गया तो वो दिखने लग गया, वो फैलने लग गया। सिमिलरली वो जब हम्बल बंदा था, जब छोटा था, तो उसकी हम्बलनेस पहले भी थी और उतनी दिखाई नहीं देती थी, लोगों को लगता है बेचारा आदमी है, नॉर्मल रहता है।
पर जब वो बड़ा हो गया तो वो हम्बलनेस दिखाई देने लग गई। तो बंदे चेंज नहीं होते हैं। तो इसी लॉजिक के ऊपर मैं क्या करता था, मैं रिसर्च करता था बंदों को, उनका फेसबुक देखो, सिंपल सी बात, बहुत सारे अगर आप मेरे जैसी एज के बंदों को बात करो तो वो फेसबुक पे एक्टिव थे किसी ज़माने में, वो कंटेंट डालते थे, अपने लाइक वाइक सब कुछ डालते थे। अगर उनकी प्रोफाइल ओपन है तो उनका पूरा फेसबुक चाट सकते हो आप पुराना, तो आप जान सकते हो बंदा एक्चुअली था क्या, 2010 में Sahil Khanna था क्या, 2011 में Sahil Khanna था क्या, कौन दोस्त थे उसके। तो अगर आप उस रिलेशन पे मेरे को जान जाओगे ना तो आप मुझे बहुत ज़्यादा समझ पाओगे। तो बेसिकली वो जो डिटेल रिसर्च है ना वो समझने की है कि जिसके साथ मैं शूट करना चाहता हूँ वो बंदा है कैसा, एकदम डिटेल रिसर्च, ठीक है। दूसरी साइड पे मैं क्या कर रहा हूँ, मैं कंपनीज के डेटा पॉइंट्स, मतलब ऐसी चीज़ें जान रहा हूँ जिसके रिगार्डिंग मेरी नीच में मैं क्वेश्चंस पूछ सकता हूँ। तो जैसे अगर मैं एस्ट्रोलॉजी की बात करके चलूँ तो मैं क्या रिसर्च कर रहा हूँ कि भाई कौन से कौन से टॉपिक्स चल रहे हैं अभी के टाइम पे, क्या क्या चीज़ें चल रही है, क्या चीज़ें वायरल हो सकती है, लोगों की वीडियोस देख रहा हूँ, देख रहा हूँ उन्होंने कैसे पैकेजिंग करी है, कैसे थंबनेल बनाया है, क्या बातें करी है, कैसा क्या क्या किया है, वो रिसर्च कर रहा हूँ। जो गेस्ट आ रहा है अगर उन्होंने पहले कहीं से इंटरव्यू कर रखा है तो उनके सारे इंटरव्यूज देख रहा हूँ, क्या क्या बातें करी थी। अगर वो इंस्टाग्राम पे है तो उनका इंस्टाग्राम देख रहा हूँ। तो बेसिकली जानने की कोशिश कर रहा हूँ कि वो कैसे है, मार्केट में क्या डिमांड हो रही है, और उसके अराउंड मैं क्वेश्चंस प्लान कर रहा हूँ। ये प्लानिंग है। अब देखो यहाँ पे दो तीन अप्रोचेज है। मैं अपनी बात करके चलूँ तो मैं क्यूरियोसिटी वाला बंदा हूँ। मेरा जो केपीआई था, मेरा केपीआई हमेशा से था कि भाई मुझे बंदे से सीखना है। मैं आज नितिन कामत से मिल पा रहा हूँ, शायद मैं दोबारा शायद नहीं मिल पाऊंगा, तो मेरे साथ वो दो घंटे स्पेंड करने वाले हैं, तो क्यों ना मैं उनकी पूरी नॉलेज एक्सट्रैक्ट करूं जो मुझे ग्रो करने में हेल्प करे। तो मेरा फोकस ये नहीं है कि मैं उनके साथ मिलके Video बनाऊंगा और उस पर व्यूज लेके आऊंगा, मेरा केपीआई था ही नहीं। तो मेरी जो क्वेश्चंस होते हैं वो क्यूरियोसिटी के साथ में होते थे कि मैं जब रिसर्च करके जा रहा हूँ तो मुझे पता लग रहा है भाई फ्री में business बना लिया, कैसे बनाया होगा, क्या क्या चैलेंजेस आए होंगे, क्या क्या हुआ होगा। तो मैंने अपने दिमाग में क्वेश्चंस की लिस्ट बना रखी। आज के टाइम पे लोग क्यू कार्ड्स लेके आते, कार्ड्स लेके आते, उस पर लिख लेते क्वेश्चंस। अब वो भी कर सकते हो अगर आप बोल सकते हो, बट मुझे ऐसा लगता है ना, मैं एक बार सारे क्वेश्चंस को देख लेता हूँ क्या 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 है, उसके बाद में मैं इम्प्रॉम्प्टू चलना पसंद करता हूँ। ये मेरा स्टाइल है। जहाँ पर मैं इंटरव्यू लेता हूँ, मुझे पता है डिस्कशन क्या करनी है, फिर वो क्वेश्चंस ऐसे तरीके से स्मार्ट तरीके से इंटीग्रेटेड पूछता हूँ कि वो एक कहानी टाइप बनती चली जाती है। बट बहुत सारे क्वेश्चंस मेरे प्लान होते थे। एस्ट्रोलॉजी वाले की बात करके चलूँ तो एस्ट्रोलॉजी में आप कह सकते हो कि एक तरह से हम पहले से ही बहुत कुछ प्लान चलते हैं कि हम उसी टॉपिक्स के ऊपर फोकस करते हैं जो चले, क्योंकि हम पहले से रिसर्च करके बैठे हैं। अगर मैं रणवीर की बात करके चलूँ, रणवीर अलाहाबादिया, तो अगर आप उनका कंटेंट देखते हो तो प्योर कंटेंट बनाते हैं व्यूज के लिए। आप कैसे जानोगे आप? अगर आप देखोगे उनके जो क्वेश्चंस होते हैं ना, वो बैक टू बैक क्वेश्चंस होते हैं, वो स्टोरी नहीं होते हैं। तो क्वेश्चंस बैक टू बैक जो आ रहे हैं वो क्यूरियोसिटी से नहीं आ रहे हैं, वो सर्च वॉल्यूम देख के आ रहे हैं। और वो बहुत स्मार्टली अपने गेस्ट का मिक्स रखते हैं। उनको पता है कि भाई अगर मैं एक टेक्निकल बंदा लेके आऊंगा, एक स्टार्टअप फाउंडर लेके आऊंगा, जैसे टेक्निकल फंडिंग के रिलेटेड बात करने वाला हूँ, व्यूज नहीं आने वाले।
बट अगर मैं बादशाह ले आऊँगा या कोई सेलिब्रिटी ले आऊँगा, शाहरुख खान ले आऊँगा तो वहाँ व्यूज़ आ जाएँगे। तो वो मिक्स क्या करते हैं, दो तीन वाइडर फिर एक नीश, दो तीन वाइडर एक नीश। अगर मैं राष्ट्रवाणी की बात करके चलूँ, वो भी सेम इसी अप्रोच को फॉलो कर रहे हैं। पहले उन्होंने नीश कंटेंट बनाया पर उस लेवल पे रीच नहीं आई। उसके बाद मैंने देखा कि उन्होंने भी इसी मॉडल पे पिवट करना शुरू कर दिया। पहले वो एंटरप्रेन्योरशिप podcast था, आज वो जेनरिक podcast हो गया है। अगर आप हमारी बात करके चलोगे फाउंडर अनफिल्टर्ड की, तो मेरे हिसाब से कभी प्लान नहीं होता था, हमने व्यूज़ के लिए कभी ऑप्टिमाइज नहीं किया। बट अगर मैं Sahil Khanna टॉक शो की बात करके चलूँ तो हमने व्यूज़ के लिए ही ऑप्टिमाइज किया है। हम Video बनाते हैं, बनाने से पहले ही प्लान करके चलते हैं एक मिलियन व्यूज़ लाने ही है। तो उसके लिए हम सोचते हैं कि कैसे एक मिलियन ला सकते हैं, क्या क्या चीज़ें हो सकती है। रणवीर की मेरे को एक बहुत बढ़िया चीज़ लगती है, वो क्या करते हैं कि वो क्लिप्स के रिगार्डिंग मेन कंटेंट बनाता है। मतलब लॉजिकली वो देखता है एक घंटे का podcast होने वाला है, इस podcast के अंदर मेरी सात क्लिप्स निकल जाएगी, तो वो क्लिप्स के हिसाब से मेन वीडियोस बनाता है, क्योंकि उसको पता है एक डेढ़ घंटे का कंटेंट बहुत कम लोग कंज्यूम करेंगे। बट एक डेढ़ घंटे के अंदर अगर मैंने प्रियंका चोपड़ा को लेके आया, प्रियंका चोपड़ा की अलग अलग प्रॉब्लम्स को एड्रेस किया, अलग अलग टाइम चीज़ों को एड्रेस किया और उसकी अलग अलग वीडियोस बना ली, तो हाई चांसेस है मैं और ज़्यादा लोगों को अप्रोच कर पाऊंगा। मेरी मम्मी शायद प्रियंका चोपड़ा का podcast देखना पसंद करेगी, बट डेढ़ दो घंटे का नहीं पसंद करेगी। अगर उनको पाँच पाँच छः छः मिनट की वीडियोस मिल जाए तो शायद कंज्यूम कर पाएगी। इसलिए मैं कहता हूँ कि वो बहुत स्मार्ट काम करते हैं। तो आपको एक सिस्टमेटिक प्रोसीजर बताता हूँ क्वेश्चनिंग का किस तरीके से होना चाहिए। अगर आप किसी का इंटरव्यू या podcast कर रहे हो तो स्टार्टिंग में कुछ टॉपिक डिस्कशन टाइप्स करो कि आप कौन हो। जैसे मैं फाउंडर अनफिल्टर्ड का एक फॉर्मेट बताता हूँ। मैं पूछता था आप कौन हो, यहाँ तक कैसे पहुंचे, क्या क्या प्रॉब्लम्स आई, उसके अंदर क्या क्या हुआ। तो जितने भी गेस्ट आते थे सबसे ये स्टार्टिंग के क्वेश्चंस होते ही होते थे। बट अगर मैं Sahil Khanna टॉक शो की बात करके चलूँ, गेस्ट का इंट्रोडक्शन बहुत छोटा लेते हैं, हम मेजरली टॉपिक के अराउंड बात करते हैं। आगे पैकेजिंग में आपको समझाऊंगा ये वाला लॉजिक क्या होता है, बट हमारा मेजर फोकस होता है कंटेंट के ऊपर। क्यों? क्योंकि Sahil Khanna टॉक शो पे हम जो ला रहे हैं, हम मान के चल रहे हैं गेस्ट अपने आप में एक बहुत बड़ी ब्रांड वैल्यू नहीं लेके आ रहा। अगर गेस्ट लेके आ रहा होता है तो हम चाहते हैं भाई जो करना है कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर मैं फाउंडर अनफिल्टर्ड की बात करके चलूँ तो वहां पे जो गेस्ट थे वो अपनी खुद की वैल्यू लेके आ रहे थे, उनका खुद का नेटवर्क था जो उनको देखने वाला है। तो वहां पर हम बहुत ज़्यादा कॉशियस होते थे बहुत सारी चीज़ों को लेके। अब क्वेश्चंस प्लानिंग मिक्स कर सकते हो, आप कर सकते हो कि कुछ ऐसे क्वेश्चंस हो जो कि वायरल हो गए, जिनकी शायद रीलें बन सकती है, जो कि क्लिप्स के अंदर जा सकते हैं, और कुछ ऐसे क्वेश्चंस प्लान कर सकते हो जो कि आपकी क्यूरियोसिटी से रिलेटेड हो। तो मैं बेसिकली अगर फाउंडर अनफिल्टर्ड की बात करके चलूँ तो पहले होते थे मेरे जर्नी रिलेटेड, उसके बाद होते थे कि भाई पैसा कहाँ से रेस कर रहे हो, डैश कहाँ से कर रहे हो, डैश कहाँ से कर रहे हो, मतलब पैसा फंड्स के रिलेटेड, वैल्यूएशन के रिलेटेड। उसके बाद में कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स जो आपको टीम को हायरिंग, बेसिकली मैं फाउंडर हूँ तो मैं एक फाउंडर माइंडसेट से सोच रहा हूँ कि अगर एक फाउंडर मेरी टारगेट ऑडियंस इनसे मिलती है तो वो क्या क्या क्वेश्चन पूछेगी, तो जो जो क्वेश्चन पूछेगी उस तरीके के क्वेश्चन मैं प्लान कर रहा हूँ और वो कर रहा हूँ। और ये बेस्ड ऑन व्यूज है ही नहीं, सिंपल सी बात, मैं अपनी ऑडियंस के क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, मैं अपनी क्यूरियोसिटी वाले क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, बस बात खत्म।
वर्सेस अगर हम Sahil Khanna टॉक शो की बात करके चले तो वहां पे हम बात करते हैं भाई वाइडर, जो चीज चलनी चाहिए हम उस टाइप का कंटेंट बनाएंगे कि भाई आप सोते किस तरीके से हो, इसके ऊपर एक कंटेंट बना दें, क्योंकि सोते सब है। अब कोई कैसे सोता है, कोई कैसे सोता है, कोई कैसे सोता है, ये तो सबके रिलेटेबल है, तो बहुत वाइडर कंटेंट है, चलो बनाते हैं इसको। कुछ कुछ ऐसे पॉडकास्टर्स भी है हमारे देश के अंदर जो गेस्ट को कहते हैं आप क्वेश्चन लिस्ट बना के आओ, आप स्क्रिप्ट बना के आओ। तो गेस्ट स्क्रिप्ट बना के आता है, गेस्ट क्वेश्चंस लेके आता है और वो सिर्फ वो क्वेश्चन पूछ लेते हैं, अच्छा ये कैसे हुआ, ये कैसे होता है, ये कैसे होता है, ये कैसे होता है। तो वो एक इंट्रैक्शन नहीं होती है, बेसिकली एक क्यू एंड ए होता है जो कि प्री प्लान्ड होता है। तो जो टीवी शोज में बहुत सारे गेस्टों को बुला के जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो भी बहुत सारे प्री प्लान्ड होते हैं। तो दो ऑप्शंस है आपके पास में ना, एक है आपके पास में आप इंटरव्यू अप्रोच को फॉलो कर रहे हो तो वो Q question and answer related है। एक है पॉडकास्ट रिलेटेड जहां पे आपने एक मुद्दा छेड़ दिया। जैसे मैं रियल it की बात करके चलूं तो रियल it में कई मेरे हिसाब से स्क्रिप्टेड होते होंगे, बट कई ना मुद्दे के अराउंड होते हैं, चलो यार आज हम इस बारे में बात करते हैं, तो कोई अपना ओपिनियन शेयर कर रहा है, दूसरा अपना ओपिनियन शेयर कर रहा है, कोई अपना ओपिनियन शेयर कर रहा है, तो वो क्या हो रहा है, वो ओपिनियन बेस्ड डिस्कशन चल रही है। तो मैं कहूंगा ये जो ओपिनियन बेस्ड, दोस्त कास्ट भी शायद यही करता है, तो ये जो ओपिनियन बेस्ड चल रही है मैं इसको पॉडकास्ट की कैटेगरी में डालता हूँ, मैं इसको इंटरव्यू की कैटेगरी में नहीं डालता। जो इंटरव्यूज है, जैसे मेरे फाउंडर अनफिल्टर्ड किया है या Sahil Khanna टॉक शो भी कर रहा हूँ, this is interview, this is not podcast. अब जैसे क्वेश्चंस प्लान कर रहे हो ना, इसके अंदर ना कुछ कुछ फन एक्टिविटी जरूर प्लान करना अगर आप कुछ टेक्निकल चीजों के बारे में बात कर रहे हो। जैसे फाउंडर अनफिल्टर्ड की बात करके चले, बहुत टेक्निकल कंटेंट जा रहा था, तो हमने क्या किया, हमने इसके अंदर एक रैपिड फायर इंट्रोड्यूस कर दिया जहां पर हम फाउंडर से क्वेश्चन पूछते थे, डैश और डैश, डैश और डैश।
एंड्रॉइड और आईओएस, फंडिंग और बूटस्ट्रैप, एंजल इन्वेस्टमेंट और वेंचर कैपिटलिस्ट, डेट और इक्विटी।
iOS, bootstrap, angel investment, debt.
तो यहाँ पे क्या होता था, वो फाउंडर ह्यूमनाइज हो जाता था। लोग कहते थे ये तो मेरी तरह ही है, ये तो मेरे जैसा ही है, अरे इसको भी वड़ा पाव पसंद है मेरी तरह, तो बहुत लोग रिलेट करते थे। तो इसी तरीके से आप भी कोई क्विज, कोई एक्टिविटी कुछ भी बना सकते हो। तो मेरे कुछ कुछ क्वेश्चंस होते थे कि आप पर्सनल फाइनेंस को किस तरीके से मैनेज करते हो, क्योंकि कोविड के आसपास के टाइम पे पर्सनल फाइनेंस एक बहुत बड़ी चीज़ थी। तो सबसे मैं ओपिनियन लेता था, आपका पर्सनल फाइनेंस कैसे मैनेज करते हो, आप कैसे करते हो, सेम क्वेश्चन सबसे पूछ रहा हूँ। ऐसे बहुत सारे सेम क्वेश्चन होते थे सबसे पूछता था, और सबको वेट होता था कि ये फाउंडर आएगा, इसका ये जानना है कि इसका ये माइंडसेट इसको लेके कैसा है। कई लोगों को देखा है मैंने गेम्स खिलाते हैं, ऐसे राउंड वाली चीज़ होती है, घुमा लो, अब जहाँ पे रुकेगी चीज़ वैसा होगा। कॉफी विद करण के अंदर आपने देखा होगा बहुत सारी चीज़ें चलती है, वैसी चीज़ें कर सकते हो। बेसिकली हमको क्या करना है, हमको एक्टिविटीज़ इंट्रोड्यूस करनी है अपने पॉडकास्ट के अंदर, जिसकी वजह से हम शायद इंट्रैक्शन को और कंट्रोल कर सकते हैं टेक्निकल के अंदर। नॉन टेक्निकल की अगर हम बात करके चले तो आपके लिए ह्यूमर ही बहुत बड़ी चीज़ है। ह्यूमरस अगर आप हो तभी चीज़ काम करेगी, बट मुझे ऐसा लगता है कि ह्यूमर इंट्रोड्यूस करते हो कंटेंट के अंदर, लाइट कंटेंट के अंदर, तो और ज़्यादा बेटर चलता है। तो अभी हमने रिसेंटली एक वीडियो लाइव करी Sahil Khanna टॉक शो के ऊपर ही, जहाँ पे हमने पूरी कॉन्ट्रोवर्शियल बातें करी कि भाई एस्ट्रोलॉजी फेक है, अगर है तो बता लॉजिक क्या है, ऐसा क्या है, ऐसा। वो तो टेक्निकल मतलब टेक्निकल नहीं, पूरा फन एक्टिविटी के ऊपर करा। बट अगर आप उसको देखोगे उसका रिटेंशन हमारे अभी तक के सारे podcast पे परसेंटेज वाइज सबसे हाई है। और इसका वन ऑफ द रीजन मेरे हिसाब से ये रहेगा कि हमने ना उसको थोड़ा प्लेफुल रखा कि लोग बहुत जिज्ञासु हो रहे थे और वो बहुत ज़्यादा टेक्निकल नहीं था। जहाँ पे टेक्निकल आए ना वहाँ ह्यूमर इंट्रोड्यूस किया जा सकता। अब बात करते हैं प्रोडक्शन के बारे में। प्रोडक्शन का मतलब हो गया हमने अभी प्लानिंग करी है, अब हम बात कर रहे हैं शूटिंग की, हम Video कैसे शूट करने वाले हैं। तो इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ना, वो है आपका बजट। आपका बजट ही डिफाइन करने वाला है कि आप किस लेवल पे podcast शूट करने वाले हो। अगर मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं तो मैंने अपने करियर के तीन चार साल स्टार्टिंग में फ़ोन ही यूज़ किया है। अगर आपके पास में ब्राइट लाइट है ना तो आप फ़ोन का यूज़ कर सकते हैं और आप अच्छी क्वालिटी का मज़ा ले सकते हैं। तो अभी आप जो मुझे देख रहे हो ये फ़ोन से रिकॉर्ड किया हुआ है मैंने, आपको कोई बहुत ड्रास्टिक क्वालिटी का डिफरेंस नहीं दिखाई दिया होगा अगर आप बड़ी स्क्रीन पे पिक्सल पीपिंग नहीं कर रहे हो। और किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्वालिटी के अंदर। ऑडियो सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, बाकी सारी चीज़ें नहीं करती है। और ऑडियो के लिए नॉर्मल फ़ोन भी यूज़ कर सकता हूँ, मतलब सामने जो मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ वो एक फ़ोन से कर रहा हूँ। मेरे पास में कोई पुराना फ़ोन पड़ा है, जैसे मेरे पास ये आईफोन पड़ा है, तो मैंने इसके अंदर माइक खोल लिया और यहीं से बात कर रहा हूँ। हाय गाइस, मेरा नाम है Sahil Khanna और आज मैं आपको ऑडियो क्वालिटी में फ़र्क दिखाने वाला हूँ। ये जो ऑडियो क्वालिटी आप सुन रहे हो ये मेरे आईफोन से रिकॉर्ड हो रही है। ये है नेचुरल, जो एक्चुअल ऑडियो रिकॉर्ड हुई है। और अब हमने इसको कर दिया है प्रोसेस। अगर मैं एआई का यूज़ करके ऑडियो को प्रोसेस कर देता हूँ तो भाई बहुत हाई लेवल नेक्स्ट क्वालिटी की ऑडियो निकल के आ रही है। और शायद अगर आप बहुत अच्छी क्वालिटी के हेडफोन्स यूज़ नहीं कर रहे हैं तो आपको इस क्वालिटी के अंदर जो अभी आप सुन रहे हैं और जो फ़ोन की सुन रहे थे उसमें बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं दिखाई देने वाला है। तो अगर आपका कम बजट है तो आप ये मत सोचो कि आप नहीं कर सकते, कि आपको पैसों की जरूरत है। फ़ोन सबके पास में है, आपका कोई दोस्त होगा उसके पास भी फ़ोन होगा, तो आप दो फ़ोन से ऑपरेट कर सकते हो। ऑडियो के लिए अगर आप पैसा खर्च करना चाहते हो तो बोया का माइक आता है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वो ले सकते हैं। अगर आपका बजट ऊपर है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा दो माइक्स, अगेन मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। एक रोड का माइक है जो कि करेंटली मैं यूज़ कर रहा हूँ, और एक नया DJI का माइक आया हुआ है, आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। वो डायरेक्टली फ़ोन के अंदर ही प्लग इन हो जाता है। तो अगर आप सोच रहे हो कि मैं podcast शुरू करना चाहता हूँ और मेरे पास में कैमरा नहीं है, माइक नहीं है, कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छी क्वालिटी, अच्छा सब कुछ आज के टाइम पे पॉसिबल है। अभी मैं स्टूडियो एनवायरनमेंट में कर रहा हूँ तो यहाँ पे लाइट ज़्यादा है, आप आउटडोर कर लो, सिंपल सी बात। अब आउटडोर जहाँ पे नेचुरल लाइट का सोर्स है, बाहर से लाइट आ रही है, अब वहाँ से सोर्स कर लो, आपको लाइट की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो अगर हम बहुत ही लो ऑन बजट है तो हम जब भी अपने गेस्ट को इनवाइट करने वाले हैं वो अपनी लोकेशन पे ना करें, उनकी लोकेशन पे चले जाते हैं। तो हम उनकी लोकेशन पे गए, हमने फ़ोन से शूट किया, रेगुलर माइक का यूज़ किया या फ़ोन वाले माइक का यूज़ किया और हमारा podcast शुरू हो चुका है।
अगर आप नेक्स्ट लेवल ले जाना चाहते हो चीज़ों को तो आप कैमरा ले सकते हो, आप माइक्स को इम्प्रूव कर सकते हो, सब कुछ कर सकते हो। तो अगर आपका बजट कंस्ट्रेन नहीं है तो मैं बताता हूँ मेरे ओपिनियन के हिसाब से बेस्ट क्या क्या है। देखो लूमिक्स का कोई भी कैमरा आप ले सकते हो। रीज़न, और ये नॉन स्पोर्ट्स है पहले बता रहा हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है जो अनलिमिटेड रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है ना वो ज़बरदस्त है। मेरे पास सोनी का कैमरा भी है, कहने को वो भी अनलिमिटेड करता है, बट जब मैं फोर के हाई क्वालिटी के ऊपर शूट करता हूँ लंबे टाइम के लिए वो बोल जाता है। अगर मैं इस कैमरे की बात करके चलूँ तो हम आठ आठ दस दस घंटे की वर्कशॉप इन्हीं कैमरों से रिकॉर्ड कर पाते हैं। हमने क्या कर रखा है, हमने इस कैमरे के ऊपर पावर बैंक लगा रखा है ट्राईपॉड के ऊपर और इसको पावर सोर्स दे दिया है। नॉर्मली मैं फोर के के अंदर Video रिकॉर्ड करता हूँ तो मोटा मोटी पचास जी बी के आसपास एक घंटे की फाइल बनती है। एक कार्ड दो सौ छप्पन का है मेरे पास में और इस कैमरे के अंदर दो स्लॉट लग सकते हैं। तो आइडली मैं दस घंटे शूट कर सकता हूँ एक ही गो के अंदर। और इसमें पावर सप्लाई का भी ऑप्शन है, तो डायरेक्टली पावर बैंक में तार लगा दी तो चार्ज भी हो रहा है, रिकॉर्ड भी हो रहा है। तो मुझे पर्सनली ऐसा लगता है अगर आप PODCASTING में प्रोफेशनली घुस रहे हो तो यार ब्रेक्स नहीं होनी चाहिए। मैंने बहुत जगहों पे देखा है कि वो तीस मिनट के बाद कैमरा रुक जाता है, फिर ब्रेक आता है, फिर फ्लो टूट जाता है। मुझे लगता है कि एक सीमलेस कॉन्वर्जेशन होनी चाहिए। मुझे अभी भी याद है, स्टार्टिंग की बात है, मेरे पास में एक लुमिक्स का कैमरा था, एक सोनी का कैमरा था और मैं आशीष तुलसियान जी के पास में गया था शूट करने के लिए। तो उन्होंने मुझसे पूछा कितना टाइम चाहिए, मैंने कहा सर आप इतना बोल सकते हो। उनकी बात ईगो पे लग गई और उन्होंने साढ़े तीन घंटे हमारे साथ में रिकॉर्ड किया। तो मेरे पास ना इस लेवल की बैटरी थी, ना मेरे पास में कोई पावर सोर्स का जुगाड़ था। मेरा सोनी वाला कैमरा एक घंटे के अंदर हीट होके बंद हो चुका था। अगर मैं दूसरे कैमरे की बात करके चलूँ तो इतना हमारे पास में एडिशनल बैटरीज नहीं थी। कभी मैंने पावर बैंक वाला लॉजिक सोचा ही नहीं था तब तक। तो उसके बाद में मेरे को रियलाइज़ हुआ कि मैंने कहा भाई अब मेरे को कैमरा वही लेना है जिसमें एक पावर सोर्स का ऑप्शन हो, जहाँ पे मैं पावर सोर्स दे सकूँ और मल्टीपल कार्ड्स डाल सकूँ और स्विच कर सकूँ। तो अभी भी मुझे याद है उस Video के अंदर हमने स्टार्टिंग की Video कैमरे से शूट करी, दो कैमरे यूज़ किए, उसके बाद दो कैमरे एक कैमरा हो गया, एक कैमरे के बाद में फ़ोन से रिकॉर्ड हो रहा है, मेरा एक फ़ोन भर गया, फिर हमने दूसरे फ़ोन से रिकॉर्ड किया है। तो भाई बहुत खतरनाक चीज़ थी। तो अपनी लर्निंग से मैं आपको यही बताना चाहूँगा कि पहले से ही प्लान करके जाओ कि आप क्या करना चाहते हो। अगर आप फ़ोन से शूट करने का प्लान कर रहे हो तो फ़ोन में स्टोरेज खाली हो, आप मान के चलो दो से ढाई घंटे का भी शूट हो सकता है, तो दो से ढाई घंटे में आपको जितनी भी स्टोरेज की रिक्वायरमेंट है आपको पता होनी चाहिए। अगर आप माइक की बात करके चलूँ तो जैसे मैं माइक यूज़ करता हूँ उसमें इंटरनल रिकॉर्डिंग होती है, तो इंटरनल रिकॉर्डिंग होती है तो मेरे को इंटरनल रिकॉर्डिंग के लिए स्टोरेज खाली रखनी है इसके अंदर, तभी मैं सारा काम कर पाऊंगा। लाइट्स की अगर बात करके चले तो लाइट्स एक बहुत ही ट्रिकी चीज़ है अगर आप खासकर PODCASTING की बात करके चलो, क्योंकि आज के टाइम पे ना जो बड़े पॉडकास्टर्स हैं वो अपना एक स्टूडियो बना के काम करते हैं। स्टूडियो में जहाँ पे प्रोसेसिंग हो रखी होती है वो इंडोर होता है, वहाँ पे आउटडोर लाइट्स नहीं होती, तो आपको एक्सटर्नल लाइट सोर्स लगाना पड़ता है। तो जैसे अगर मैं यहाँ की बात करके चलूँ तो हमने बहुत सारे लाइट सोर्स लगा रखे हैं, आप भी इसी टाइप के लाइट सोर्स लगा सकते हैं, बट मैं आपको रिकमेंड नहीं करता। मैं कहता हूँ स्टार्टिंग के लिए आप ऐसी लोकेशन चुनो जहाँ पे नेचुरल लाइट आ रही।
जैसे अगर अपने इस ऑफिस की बात करके चलूँ तो यहाँ पे हमने ऐसी ऐसी बहुत सारी जगहें बना रखी है जहाँ पे अगर लाइट ना भी हो तो मैं नेचुरल सोर्स के अंदर भी शूट कर सकता हूँ। इनफैक्ट मैं अगर यहाँ लोकेशन की बात करके चलूँ तो मैं दिन के टाइम पे ब्राइट लाइट के अंदर विदाउट एनी स्टूडियो लाइट मैं शूट कर सकता हूँ। तो अगर आप प्रोफेशनली लेना चाहते हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा कि इस बजट के अंदर ये सही है, इस बजट के अंदर ये सही है, इस बजट के अंदर ये सही है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। बट अगर आपके पास बजट नहीं है तो मैं रिकमेंड करूंगा फ़ोन से स्टार्ट करो। तो अगर आप मेरी वाली अप्रोच ले रहे हैं स्टार्टिंग के अंदर, जैसे मैं लोगों के घर पे गया हूँ, उनके ऑफिस में गया हूँ शूट करने के लिए, तो वहाँ पे बहुत सारी ट्रिकी सिचुएशन होती है। कई बार आपको कैमरा रखने की स्पेस नहीं मिलती है, कई बार आपको एंगल्स नहीं मिलते, कई बार आपके पास लाइट सोर्स का ऑप्शन नहीं होता है, कई बार बाहर से ही नेचुरल लाइट बहुत अच्छी आ रही होती है। तो आपको अपने हिसाब से चीज़ों को एडजस्ट करना पड़ता है। मुझे अभी भी याद है डाइस मीडिया के फाउंडर का जब मैंने इंटरव्यू लिया था तो उनका जो ऑफिस रूम था वो बहुत छोटा था। जब हम शूट कर रहे थे तो मेरे पास कैमरा की स्पेस नहीं थी रखने की, लाइटों की स्पेस नहीं थी, बाहर से नेचुरल लाइट आ रही थी, तो बहुत ही अंत ट्रिकी सिचुएशन थी वो। तो यहाँ पे आप देखो कितना ज़्यादा सेटअप में इशू है। अब कई लोगों को लगेगा कि भाई सेटअप खराब है, बट रियलिटी ये है जब आप वहाँ पे जाते हो कई बार लोकेशन नहीं होती है। अगर मैं अपना सबसे पहला शूट की बात करके चलूँ तो वहाँ पे मैं लकी था, रितेश जी के ऑफिस में सब कुछ सेटअप था, वहाँ मैंने कोई एडिशनल लाइट सोर्स यूज़ नहीं किया था, नेचुरल लाइट यूज़ करी थी और आप देखो कितनी बढ़िया चीज़ निकल के आई थी। अगर मैं आशीष कश्यप जी की बात करके चलूँ तो वहाँ पर क्या था, वहाँ पे हम आमने सामने नहीं बैठ सकते थे, साइड साइड नहीं बैठ सकते थे, तो एक ही सोफा था, तो हम सोफे भी इस तरीके से बैठ गए। अब कई लोगों का कमेंट आया भाई तुम्हारी गर्दन घूम रही है, बट कोई ऑप्शन नहीं था। तो हमेशा हमको ना ऑप्शंस ढूंढने हैं कि हम किस तरीके से बेटर तरीके से अपने आप को पोजीशन कर सकते हैं। आशीष कश्यप जी के ऑफिस के अंदर एक अच्छी खासियत थी कि बाहर से नेचुरल लाइट आ रही थी बहुत सारी, तो उस नेचुरल लाइट का हम बहुत अच्छे तरीके से यूज कर पाए थे। ट्रूली मैडली की अगर मैं बात करके चलूँ तो ट्रूली मैडली हमने शूट किया था छत पे, धूप के अंदर, आउटडोर लोकेशन के अंदर। तो आउटडोर लोकेशन में सबसे ज़्यादा ट्रिकी चीज़ ये है क्योंकि वो दो घंटे प्लस का एपिसोड था, तो सूरज ढल रहा है, तो पूरी पूरी लाइट ट्रांजिशन हो रही है और आप लाइट्स को चेंज नहीं कर सकते क्योंकि आप वन गो में कर रहे हैं। और देखो मैं ऑन बजट काम कर रहा था, कोई प्रोफेशनल लोग लेके नहीं गया हुआ था कि भाई जैसे लाइट डिम होगी सेटिंग्स चेंज कर देंगे, लाइट्स बढ़ा देंगे, ये कर देंगे, कोई ऑप्शन नहीं था। हमने तो बस कैमरा सेट किया, शुरू किया, शूट किया और काम हो गया। तो ये भी मुझे लगता है कि वन ऑफ द ट्रिकी था। स्टोआ का भी मैं आपको बताना चाहूँगा, स्टोआ वाले में भी ऐसा ही हुआ था। स्टोआ वाले में बाहर बारिश का मौसम था, हम शूट तो दिन में कर रहे थे, हमने आउटडोर का ही प्लान किया था। मैंने कहा लाइट्स की कोई टेंशन नहीं है क्योंकि मैं गोवा गया हुआ था अपनी फैमिली के साथ घूमने के लिए। तो वहाँ पे स्टोआ का शूट का बना, मैंने कहा कर लेते हैं, कैमरा मेरे पास में ही था तो मैंने कहा कर लेंगे। अब वहाँ पे मैंने उनको क्लियर कर दिया मेरे पास में लाइट्स नहीं है, तो उन्होंने मेरे को कहा आउटडोर करते हैं बीच के किनारे, डन। अब उस दिन जब हम शूट करने बैठे तो बारिश का मौसम हो गया, इसके चक्कर में डार्क हो गया, तो हमको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ी थी लाइट को इम्प्रूव करने के लिए। अगर आप देखोगे मैंने अपने आगे आईपैड रखा हुआ और आईपैड की लाइट को अपने मुंह पे मार रहा हूँ ताकि बाउंस हो जाए।
गेस्ट को मैंने कोशिश करी थी उस लोकेशन पे बैठाऊं जहाँ से लाइट आ रही है। सिंपल सी बात, जहाँ से लाइट सोर्स आएगा, आप उसके आगे अगर खड़े होगे तो मुंह पे लाइट पड़ती है, तो वो एनवायरनमेंट सही लगता है। अगर आप लाइट के अपोजिट खड़े होते हो तो वो चीज़ डार्क हो जाती है। तो वहाँ पे यही वाली सीन हो रही थी कि उनको मैंने लाइट के सामने रख दिया और अपने आप को साइड में कर दिया, तो मेरे ऊपर प्रॉपर लाइट नहीं आ रही थी, उनके ऊपर लाइट आ रही थी। तो आप देखना, आपको समझ में आएगा उनकी क्वालिटी और मेरी क्वालिटी में बहुत डिफरेंस दिखाई दे रहा है। येट हमने अच्छा क्वालिटी ऑफ कैमरा यूज किया है। अगर मैं season two of founder unfiltered की बात करके चलूँ तो वहाँ पे हमने वर्चुअल किया था। तो वर्चुअल में मुझे पर्सनली उतना मज़ा नहीं आया, कनेक्शन नहीं बन पाया। वर्चुअल में बेसिकली क्या करते थे, जूम पे कनेक्ट करते थे, एक कैमरा उनको सेटअप करने के लिए कहते थे, एक कैमरा मैं यहाँ पे अपने पास सेटअप कर लेता था। तो हम कैमरे से बात करते थे जूम का यूज़ करके। अब इसमें प्रॉब्लम क्या आती थी, मैं तो एक्सपर्ट हूँ, मुझे तो लाइट समझ में आती है, कैमरा समझ में आता है, मेरी कैमरे की क्वालिटी अच्छी हो सकती है, पर गेस्ट के पास क्या उतना अच्छा कैमरा होगा, क्या उनका ऑडियो सोर्स उतना अच्छा होगा, क्या उनके पास में प्रोफेशनल माइक्स होंगे? तो ये बहुत ज़्यादा हमको ट्रिकी सिचुएशन आ रही थी। कई कई ने बहुत प्रोफेशनल हमारी हेल्प करी। अगर मैं स्किन क्राफ्ट की बात करके चलूँ, वेदिक्स की बात करके चलूँ, इंडिया की बात करके चलूँ, तो उन सबने अपना एक प्रोफेशनल कैमरा सेटअप करवा के हमको फुटेज दी। पर अगर मैं ग्रो के ललित जी की बात करके चलूँ तो उन्होंने अपने आईफोन का कैमरा यूज़ किया था, पुराना आईफोन शायद सिक्स था, तो क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं थी, ऑडियो में भी बहुत सारी दिक्कतें आ रही थी। तो हमने जितना प्रोसेस कर सकते थे उतना प्रोसेस किया। उस टाइम तक एआई नहीं आया था, तो एआई ऑडियो को हम बहुत नेक्स्ट लेवल प्रोसेस नहीं कर सकते थे, बट चीज़ें चल गई। फिर थर्ड सीजन की बात करके चले, थर्ड सीजन तक हम मैच्योर हो चुके थे, हमको समझ में आ चुका था, तो हमको सब पता था कि किस सिचुएशन में क्या यूज़ करना है। हमारे पास में मल्टीपल लेंसेज थे कि भाई अगर किसी जगह पे जगह नहीं है तो हम वहाँ पे वाइड यूज़ करेंगे, किसी जगह पे जगह है तो वहाँ पे ब्लर क्रिएट करने के लिए हम कोई और लेंस यूज़ करेंगे। तो हमने लेंसेज की भी वैरायटी बढ़ा ली थी, हमारा बजट बढ़ गया था। तो अगर आप पूरा डिटेल के अंदर सीखना चाहते हो कैमरा कैसे होता है, एडिटिंग कैसे होती है, सब कुछ कैसे होता है, ये कैमरा एंगल्स, लाइट वगैरह, तो हम एक वर्कशॉप कर रहे हैं तीन दिन की, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, तो अगर आप चाहो तो आ सकते हैं। इस वर्कशॉप को हम यूट्यूब पे लाइव नहीं करेंगे, ये वर्कशॉप क्लोज कम्युनिटी के लिए होने वाली है। फ्यूचर के अंदर इस रिकॉर्डिंग को अलग से बेचेंगे। इस वर्कशॉप के अंदर हम कोशिश करेंगे आपको पूरा सोलो कंटेंट क्रिएटर बना पाए, स्क्रिप्टिंग कैसे बनानी चाहिए, कैमरा एंगल्स कैसे होते हैं, कैमरा की सेटिंग कैसे होती है, एडिटिंग कैसे करी जाती है, एडिटिंग के स्टाइल्स क्या होते हैं, वो सारी चीज़ें जो एक सोलो क्रिएटर को चाहिए। मैं आपको टीम के अराउंड काम करने की बात नहीं करूंगा, सोलो की बात करके चलूंगा। मैं अपनी बात करके चलता हूँ, स्टार्टिंग के मैंने चार पाँच साल खुद काम किया है। मैं काम करता था, बाकी सारी चीज़ें चल रही थी, बट मैं खुद काम भी कर रहा था। अगर मैं आज भी बात करके चलूँ तो थंबनेल मैं बनाना पसंद करता हूँ, Video का जो फाइनल कट होता है वो एक बार मैं रिव्यू मारता हूँ कि उसमें क्या है। ये वाली वर्कशॉप का नहीं मारता क्योंकि रिलेटिवली बड़ी होती है, बट अगर मैं एस्ट्रोलॉजी वाले चैनल की बात करके चलूँ तो वहाँ पे हर Video को रिव्यू मैं मारता हूँ।
तो वो चीज़ें हम डिटेल के अंदर सीखेंगे। तो अगर आपको वो चीज़ें आती हैं, आपको पहले से ही कंटेंट क्रिएशन पता है, तो वो चीज़ आपके लिए नहीं है। पर अगर आप कंटेंट क्रिएशन में नेक्स्ट लेवल जाना चाहते हो तो वर्कशॉप आपके लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप बुक कर सकते हैं। ऑफलाइन होगा, दिल्ली के अंदर होगा और लगातार तीन दिन होगा, लंच हमारी तरफ से होगा और मज़ा आएगा। सिंपल सी बात, पेड है। तो अब हमारे पास में गेस्ट भी आ गया है, हम उनकी लोकेशन पे चले गए हैं, वो हमारी लोकेशन पे आ गए हैं, कैमरा वगैरह सेटअप है, सब कुछ सॉर्ट आउट है। अब बात आ गई है शूट की। जिस दिन हमको शूट करना है, क्या करना चाहिए, किस तरीके से क्वेश्चन पूछने चाहिए, किस तरीके से सारी चीज़ें प्लान करनी चाहिए। सबसे पहला फेज जो होता है उसको मैं कहता हूँ वार्म अप फेज। मैं पर्सनली जब भी किसी गेस्ट से मिलता हूँ तो मैं उनसे कॉन्वर्सेशन करना पसंद करता हूँ। कई बार क्या होता था, season one of founder unfiltered में गेस्ट मुझे उतना नहीं जानते थे तो मुझे ज़्यादा टाइम नहीं देते थे, तो मैं पाँच मिनट चार मिनट अपने बारे में ब्रीफ कर लेता था, बता देता था कि ऐसा कर रहे हैं, ऐसे कर रहे हैं, और उनके साथ में एक टच बनाने की कोशिश करता था ताकि जब कैमरे के ऊपर आए तो वो खुल के बोल पाए। आज मुझे थोड़ा सा ऐसा लगता है मैं थोड़ा सा प्रिविलेज हो गया हूँ, तो मैं गेस्ट के साथ में एडिशनल टाइम ले सकता हूँ, जहाँ पर बातें कर सकता हूँ उनके साथ में। अगर मैं Sahil Khanna टॉक शो की बात करके चलूँ तो हम एक एक घंटा भी गेस्ट के साथ में शूट से पहले बात करते हैं। कई कई के साथ तो मैंने तीन तीन चार चार घंटे में बात करी है, क्योंकि मेरा ऐसा मानना है कि एक कनेक्ट अच्छा बन जाता है ना तो रिकॉर्डिंग के अंदर वो कनेक्शन दिखाई देता है। तो उस कनेक्ट में बात क्या करनी चाहिए। अगर मैं बात करके चलूँ संदीप महेश्वरी शो की, जब मैं गया था तो मेरी उनसे बात हुई थी हार्डली स्टार्टिंग के अंदर दो तीन मिनट बस, और बाद में मेरी बात नहीं हुई। दो तीन मिनट में उन्होंने मुझे क्या बताया, कंटेंट का ब्रीफ कि हम ऐसे डिस्कस करेंगे, हमारा शूट ऐसा होता है, ऐसा होता है, ऐसा होता है। दो तीन मिनट ही थे तो उसमें क्या बातें हो सकती थी, यही बातें हो सकती थी। वर्सेस अगर मैं फाउंडर अनफिल्टर्ड की बात करके चलूँ तो वहां पर जब मेरे पास टाइम होता था तो मैं गेस्ट के साथ में, जैसे नितिन कामत जी के साथ बात करके चलूँ तो मैं उनके साथ बैठ के कम से कम मैंने पैंतालीस मिनट पहले बातें करी कि मैं क्या कर रहा हूँ, मैं कैसे प्लान कर रहा हूँ, हमने पहला सीजन किया, क्या सोच के किया, हमारी विजन क्या है, तो वो अलाइन हो पाए, वो समझ पाए। और यही रीजन था नितिन कामत जो हिंदी में कंफर्टेबल नहीं थे, उन्होंने हमारे साथ में हिंदी में पॉडकास्ट शूट किया, बहुत बड़ी चीज थी।
जैसे तुम क्रिएट कर रहे हो अपने business का, ऐसे you know Yahoo messenger पे, ऑर्कुट पे वगैरह।
हमने बहुत सारे फाउंडर्स के साथ में हिंदी में किया है।
और मीडिया साइड पे स्टाइल क्रेज मॉम जंक्शन है जो women oriented lifestyle beauty wellness के वेबसाइट है।
तो एक चीज़ मैं क्लियर करना चाहूँगा, ये हिंदी में उतने अच्छे नहीं है, पर आपके लिए हिंदी में हमारे साथ इंटरव्यू कर रहे हैं।
मुझे अभी भी याद है स्किन क्राफ्ट वाले जो थे चैतन्य जी, वो बिल्कुल कंफर्टेबल नहीं थे, बट उन्होंने हिंदी में बात करी और उन्होंने Video में बोला भी कि मेरी हिंदी उतनी अच्छी नहीं है, अगर बुरा लगे तो बता देना। बट क्या था, वो इतने ज़्यादा मेरे से बातचीत करके कनेक्ट हो चुके थे, तो वो मेरी बात सुन रहे थे, मुझ पर ट्रस्ट कर रहे थे कि हाँ कुछ चीज़ें बैकफायर नहीं करेगी। तो वो कनेक्ट बनाने का तरीका क्या है, मैं अपना ओपिनियन बताता हूँ कि मैं कैसे करता हूँ। मैं कभी भी ना टॉपिक के रिलेटेड बातें नहीं करता, कि हमारी कोई Video शूट होनी है, Video के बारे में बात नहीं करनी है, पहले पहले बताना है और बताओ क्या चल रहा है, आप आराम से आ गई, कोई दिक्कत तो नहीं आई, कहाँ से हो, कैसे हो, क्या क्या करते हो और क्या क्या करते हो, कोर्सेज भी है आपके, कोई प्रोडक्ट भी है आपका, ये है वो है। मैं आपको बता रहा हूँ Sahil Khanna टॉक शो में किस तरीके से डिस्कशन करता हूँ। फिर उनको थोड़ा सा marketing गाइडेंस दे देता हूँ, क्योंकि marketing बैकग्राउंड से हूँ तो मैं बता देता हूँ यार देखो कंटेंट इस तरीके से चलता है, इंडस्ट्री इस तरीके से काम करती है। फिर अपना ब्रीफ दे देता हूँ कि मेरी एक एजेंसी थी, मैंने अभी रिसेंटली बेची है, अब मैं थोड़ा बेरोजगार हो गया था तो मैंने सोचा कंटेंट क्रिएशन को फुल टाइम करते हैं, तो ऐसा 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 हो गया, तो अपने बारे में थोड़ा सा ब्रीफ करता हूँ। उसके बाद में म्यूचुअल डिस्कशन के अंदर कुछ टॉपिक्स निकलाते हैं, फिर हम उस बारे में डिस्कस करने लग जाते हैं जो कि ऑफ टॉपिक होता है। एक बार को आप कह सकते हो एस्ट्रोलॉजी के अराउंड होता है, बट जो हम Video शूट करने वाले जरूरी नहीं है उसके अराउंड होता है। तो कुछ टाइम के बाद जब मुझे लगता है कि गेस्ट को मैं समझ गया हूँ, गेस्ट मेरे साथ कंफर्टेबल हो गया, फिर मैं Video के अराउंड बात करना शुरू करता हूँ कि अब बताओ हमको शूट क्या करना है, कैसे प्लान कर रहे हो, क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए। तो उनका पॉइंट ऑफ व्यू जानता हूँ, मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू जानता हूँ। आइडियली मैं बात करके चलूँ तो मैं कोशिश करता हूँ कंटेंट को प्लान कर सकूँ पहले ही। मतलब मैं चाहता नहीं कि गेस्ट ऑकवर्ड हो जाए कि मैं उनसे क्वेश्चन पूछूँ। ये बहुत बार सिचुएशन क्रिएट होती थी जब मैं फाउंडर अनफिल्टर्ड किया करता था, क्योंकि मैं एक्सटेम्पोर करता था, उनसे ज़्यादा डिस्कशन होती नहीं थी, हम सीधा बैठते थे और मैं सीधा ही शूट करता था, आपका क्या कितना है, मार्जिन कितना है, फंडिंग कब ली थी, कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू भी देख के उनका
कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू क्या है, एक्विजिशन कॉस्ट क्या है, सबको देख के डिफाइन होता है।
आपका क्या आता है अप्रॉक्स एक कस्टमर को एक्वायर करने में?
हमारा करीब टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ की एक्विजिशन कॉस्ट है करीब, पर हमारी एवरेज ऑर्डर वैल्यू नौ सौ हज़ार रुपये और ग्रॉस मार्जिन काफ़ी हाई है।
ठीक है, कितना मार्जिन पे ऑपरेट कर रहे हो?
हमारा ग्रॉस मार्जिन अराउंड करीब sixty two sixty three percent है।
कितनी इक्विटी दी थी, क्यों दी थी, अभी किसके पास कितनी इक्विटी है, पूरे एकदम कॉन्फिडेंशियल चीज़ें घुस जाता था। कई बार फाउंडर्स ऑकवर्ड हो जाते थे, कई कई फाउंडर्स ने तो सीधा, मतलब जूम पे वर्चुअल वाले की बात कर रहा हूँ, वो तो बाय बाय हो गए बीच में, बीच में कहते हैं नेटवर्क का इशू आ रहा है, बाय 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 बाय, बीच में गायब हो गए, कहते हैं किसी और दिन प्लान करते हैं। फिर मेरे थोड़े एथिकल प्रॉब्लम है, मुझे लगता है कि आ, किसी को मेरी ज़रूरत है तो मैं उसके पास जाता हूँ, मुझे किसी की ज़रूरत है तो इतना ज़्यादा भी पीछे नहीं पड़ता मैं, कि अगर मैं किसी गेस्ट के साथ गया, उन्होंने एग्री किया, हम म्यूचुअली अलाइन करें चीज़ के ऊपर, उसके बाद वो आके ऐसा ट्रीट कर रहे हैं कि वैल्यू नहीं है, तो फिर मुझे वो चीज़ बुरी लगने लग जाती। पहले सीज़न के अंदर नो डाउट मैंने अपनी ईगो को एकदम ज़ीरो रखा है। एक फाउंडर तो ऐसे भी थे जिन्होंने मेरे को और मेरी टीम को ऑलमोस्ट दो घंटा बाहर ऑफिस के धूप में खड़ा रखा था। ऑफिस में ताला लगा हुआ था, हम दो घंटे बाहर खड़े। उसके बाद जब ऑफिस में गए फिर उन्होंने यार पानी भी नहीं पूछा और शूट शुरू करते हैं, आई एम गेटिंग लेट, और थोड़ा सा शूट किया। और मैं भी इंटरेस्टेड नहीं था, मैंने क्योंकि आया था मैं, मैंने कहा कर ले तो शूट, बीच में मेरा मन भी था मैं डाल दूंगा नहीं, फिर मैंने डाल दिया। But this is ethical problem कि आपको करना या नहीं करना, अपना ईमान बेचना है या फिर नहीं बेचना। तो सीजन वन में मैंने अपना, मान लो आप ईमान बेचा है, अपने आप को एकदम नीचे रखा है। सीजन टू तक मुझे रियलाइजेशन आ गई थी कि यार ये this is a win win situation for both of us ना।
आप मुझे कंटेंट दे रहे हो, मैं आपको रीच दे रहा हूँ, ऑडियंस दे रहा हूँ, ब्रांडिंग दे रहा हूँ। This is a win win. अभी मोनेटाइजेशन के बारे में आगे बात करेंगे, इसको मोनेटाइज कैसे किया जा सकता है, पर स्टार्टिंग के अंदर मैं इसको मोनेटाइज नहीं कर रहा था, मेरे लिए वो एक तरह से लॉस मेकिंग प्रोपोजिशन था। अब बात करते हैं नेक्स्ट फेज के बारे में, जहां पर हम शूट करने के लिए बैठ गए हैं और हमारी कॉन्वर्जेशन स्टार्ट हो गई। तो कॉन्वर्जेशन आप किसी भी तरीके से स्टार्ट कर सकते हैं, लोग अलग-अलग तरीके से करते हैं। मेरा स्टाइल ये है कि मैं पहले ब्रीफ करता हूँ आज कौन है मेरे साथ में, हम क्या टॉपिक पे बात डिस्कस करने वाले हैं। मैं गेस्ट से उनका इंट्रोडक्शन उन्हीं से करवाता हूँ, उसके बाद सीधा डिस्कशन शुरू करता
मेरा नाम है वास्तु गुरु अभिषेक गोयल। आज मैं साहिल जी के साथ वास्तु, एस्ट्रोलॉजी और एस्ट्रो वास्तु पर डिस्कशन करने वाला हूँ।
हूँ। ये मेरा स्टाइल है। कई लोगों को मैंने देखा है वो ब्रीफ करते हैं इस podcast के अंदर क्या होगा, इस Video के अंदर क्या मिलेगा, क्या मिलेगा। सबके अपने अपने स्टाइल है, आप हिट एंड ट्राई करके देख सकते हैं चीज़ें आपके लिए कौन सी अलाइन करते हैं। बट मान के चलते हैं अब हम बैठ गए हैं, अब हम शुरू कर रहे हैं और हमारा एक स्ट्रक्चर तैयार है, क्वेश्चंस तैयार है, सब कुछ तैयार है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसका आपको ध्यान देना है ड्यूरिंग द शूटिंग। सबसे पहली चीज़ हमारी बॉडी लैंग्वेज। हमारी बॉडी लैंग्वेज वो होनी चाहिए जो हमारी ऑडियंस देखना चाहती है, जो हमारी ऑडियंस से अलाइन करे। अगर मैं एक प्रोफेशनल business ओनर को टारगेट कर रहा हूं तो मुझे वैसा ही बात करना है। ओके, नाइस, गुड आइडिया, तो वहां पे ऐसी टोन हो जाएगी मेरी। बट अगर मैं एक यूथ को 18, 19, 20 साल, 21 साल के बच्चे को टारगेट कर रहा हूँ तो अच्छा, ओए, ओ भाई, फिर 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 बताओ, फिर क्या हुआ, फिर क्या हुआ, फिर क्या। तो ये जो टोनालिटी, बॉडी लैंग्वेज वगैरह चेंज दिखाई दे रही है, क्यों? कि ऑडियंस बदल रही है। तो हमको अपनी ऑडियंस के हिसाब से अपनी बॉडी लैंग्वेज रखनी चाहिए। सबके अपने पैटर्न होते हैं, जैसे रणवीर के बहुत सारे मीम बनते हैं, वो करता है, वो गलत नहीं है यार, उसका स्टाइल है। मुझे ऐसा लगता है जिसका जैसा स्टाइल है उसको क्यों चेंज करना है। आप जो नेचुरली हो वो नेचुरली हो। अगर आप ऑडियंस के लिए थोड़ा सूडो होना चाहते हो, एक्ट करना चाहते हो, तो आप अपने आप को बेटर की तरफ जाओ। बट अगर आप नेचुरल रहना चाहते हो तो जैसे हो वैसे रहो ना। एक चीज़ का जरूर ध्यान देना, क्योंकि मैंने कई नए पॉडकास्टर्स के साथ देखा है, क्योंकि मेरे बहुत सारे लोग इंटरव्यू लेते हैं, ठीक है, तो जो लोग इंटरव्यू लेते हैं एक्टिव लिसनिंग नहीं कर रहे होते, क्वेश्चंस प्लान करके आए होते हैं। मैंने एक क्वेश्चन का आंसर पहले दे दिया है, पर उनकी लिस्ट के अंदर वो क्वेश्चन फिर से था तो फिर से क्वेश्चन पूछ रहे हैं। कोई सेंस नहीं है इस बात, बट वो करते हैं। आपको लगेगा ऐसा कि भाई ये तो कॉमन सेंस वाली बात है, बट ऐसा होता है क्योंकि शायद वो घबरा जाते हैं, शायद उनका दिमाग उस तरीके से प्रोसेस नहीं कर रहा होता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि ना PODCASTING के अंदर अगर आप एक्सपीरियंस बेस कर रहे हो, ज़्यादा प्लान नहीं कर रहे, अगर मैं फाउंडर अनफिल्टर्ड की बात करके चलूँ तो मेरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती थी एक्टिव लिसनिंग। मैं उनकी बात को एकदम डिटेल में समझ रहा होता था, समझ रहा होता था, समझ रहा होता था, और जहां मुझे क्वेश्चन आता था मेरी ऑडियंस के माइंडसेट से मैं क्वेश्चन पूछ लेता था, चाहे वो मेरी स्क्रिप्ट के अंदर हो, चाहे मेरी रिसर्च के अंदर हो या फिर ना हो, मैं पूछ लेता था।
Sahil Khanna talk show की बात करके चले तो यहाँ पे हम थोड़ा सा प्लान चलते हैं कि क्वेश्चंस कैसे चलेंगे। आप कह सकते हो रणवीर वाली अप्रोच को हम फॉलो कर रहे हैं कि पहले से ही प्लान करके चलो क्या क्या बनाएंगे, क्या क्या करेंगे और उसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाए। बट पिछले कुछ टाइम से मैं देख रहा हूँ यहाँ पर भी मैं वो क्यूरियस साहिल वापसी आ रहा है। यहाँ पे भी वो कुछ out of the box question पूछ लेता है। कई बार अनकंफर्टेबल हो जाते हैं गेस्ट कि भाई इसको काट देना, ये चीज़ नहीं रखनी, बट वो क्यूरियस साहिल आ रहा है, तो Personality चेंज नहीं होती बंदे की। अगली चीज़ है कॉन्वर्सेशन को कंट्रोल करना। अब मैंने आपको बताया जो मेरा स्टाइल है उसके अंदर मैं ज़्यादा नहीं बोलता, मैं ओके हाँ ठीक है ठीक है, या कॉन्वर्जेशन से क्वेश्चन निकाल के उनसे वो क्वेश्चन पूछता हूँ। अब कई लोग होते हैं वो उनके साथ में बातें करते हैं, अच्छा मेरे हिसाब से तो ये है, आपके हिसाब से ये है, आप अपना बताओ अपना बताओ, तो वो टू वे कॉन्वर्सेशन चल रहा होता है। बट मैंने ऐसा देखा है मैं कम बोल के भी ना कॉन्वर्सेशन को कंट्रोल कर पाता हूँ, क्योंकि बीइंग अ कंटेंट क्रिएटर ना आपको समझ में आता है यार ये Video ना यहाँ ड्रॉप हो रही है, क्योंकि जो गेस्ट है वो शायद उस लेवल का कंटेंट क्रिएटर नहीं है, वो कंटेंट को नहीं समझता कि ये Video यहाँ पे ड्रॉप हो जाएगी, यहाँ पे लोगों को मज़ा नहीं आएगा, ये होगा वो होगा। तो जहाँ पे ड्रॉप आता हुआ दिखाई दे रहा है वहाँ पर हम कुछ एक्टिविटी कर लेते हैं, वहाँ पे कुछ क्वेश्चन हिट कर लेते हैं, वहाँ पे कुछ फन कर लेते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे सेल्स वाला प्रिंसिपल है, ज़्यादा लोड नहीं डालना सामने वाले के दिमाग में। जैसे कुछ ज़्यादा टेक्निकल चीज़ें हो, आपको लगे यहाँ पे ड्रॉप आना शुरू हो रहा है, कुछ जोक मार दो, कॉन्वर्जेशन को अपने हिसाब से कंट्रोल कर दो। आपके पास में पहले से ही क्वेश्चंस तैयार है ना, तो आपको देखना है कि अपने क्वेश्चन को किस तरीके से कहाँ पे फिट इन कर सकते हो। ये मुझे लगता है कि एक ऐसा स्किल है जो कि आपको करके समझ में आएगा किस तरीके से आप अपने क्वेश्चंस राइट टाइमिंग पे पूछ सकते हो। क्वेश्चंस वही है जो आपने शायद पहले से प्लान कर रखे थे, बट आप टाइमिंग राइट अपने आप सेलेक्ट कर पा रहे हो, आप उनसे वो बुलवा पा रहे हो जो आप चाहते हो। एक ट्रिक बताता हूँ, मैं क्या करता था, अगर मुझे कोई डेटा चाहिए होता था जो सामने वाला गेस्ट नहीं देता था, ये ट्रिक मैं ओपन कर रहा हूँ, ठीक है, बहुत सारे लोगों को लगता था कि मैं गेस्ट से किस तरीके से इतनी डिटेल्ड क्वेश्चंस निकलवा लेता था, फंडिंग वंडिंग सब कुछ, वो मना करता था, मैं घुमा के फिर से कर लेता था। तो एक अच्छा सा तरीका है, उनकी तारीफ कर दो स्टार्टिंग, पहले उनको लाइट कॉन्वर्सेशन पे रखो, ठीक है, उसके बाद में कुछ टॉपिक रिलेटेड कुछ फैक्ट बेसिस पे बात करो, उसके बाद में एक ऐसा चीज़ लेके आओ जहाँ पर उनकी तारीफ कर पाओ या वो अपनी खुद की तारीफ कर पाए, हाँ हाँ मैं तो ऐसा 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 ऐसा। फिर जैसे ही वो अपलिफ्ट हो जाए ना, वहां पर वो क्वेश्चंस पूछो जो आपको ट्रिकी क्वेश्चंस पूछने हैं। मुझे लगता है कि जब बंदा अपलिफ्ट होता है ना, उस टाइम पे क्वेश्चंस पूछ के ज़्यादा डेटा निकलवाया जा सकता है। जो मैं चीज़ बता रहा हूँ ये आप मान के चलो मेरे टॉप सीक्रेट्स है। अब बात ये है कि अब ये मार्केट में आ जाएंगे तो सब यूज़ करेंगे और ये कॉमन हो जाएगा, क्या पता ख़त्म भी हो जाए। बट मुझे ऐसा लगता है कि इस Video पे शायद उतने ज़्यादा व्यूज़ नहीं आएंगे, यहाँ तक बहुत सारे लोग नहीं देख रहे होंगे, तो ये ट्रिक्स शायद ना हो। प्लीज़ इसका कोई कंटेंट मत बनाना, इस बातों को बाहर रिलीज मत।
जिसको देखना होगा यहाँ पे इस सेक्शन पे आके देख लेगा और कोई टाइम स्टैम्प भी मत डालना नीचे कि ये वाला सेक्शन सुन लो। अगली चीज़ जो आप कॉन्वर्सेशन कर रहे हो ना, उसमें अपनी Personality ट्रेट ज़रूर दिखाओ। Personality ट्रेट का मतलब क्या हुआ, आप कैसे हो, आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, आपको क्या चीज़ पसंद है, क्या चीज़ पसंद नहीं है। अगर आप अपना डिस्कशन कर रहे हो podcast के अंदर, अपना ओपिनियन दे रहे हो, वो भी दे रहा है, तो यहाँ पे तो आप फिट इन कर सकते हो, बट जहाँ पे आप बोल नहीं रहे वहाँ पे अपनी Personality कैसे डालोगे? छोटे छोटे चीज़ें प्लग करके कि आ, मेरी बेटी भी है जो कि ऐसा ऐसा करती है, तो आप क्या सोचते हो? तो मैं एक तरह से एक ओपिनियन डाल रहा हूँ कि भाई मेरी बेटी है और मैं ऐसा ऐसा उसके साथ सोचता हूँ, आप इस बारे में क्या सोचते हो? तो एक तरह से मैंने बता दिया कि भाई मैं पेरेंट हूँ, मेरी बेटी भी है, ठीक है ना। सिर्फ इसी सेंटेंस के अंदर मैंने तीन चार इंफॉर्मेशन मार्केट में डाल दी। मैंने एक छोटी सी इंफॉर्मेशन डाल दी कि ठीक है आप कितना स्केल कर रहे हो, कितना फंडिंग कर रहे हो। हाँ मुझे भी फंडिंग का ऑफर आया था बहुत टाइम पहले, उस टाइम रेवेन्यू का इतना एक्स था, मैं business कर रहा हूँ, मैं स्केल कर रहा हूँ, ठीक है। किसी ने कहा कि अभी हमने कंपनी एक्वायर करी थी, तो मैंने कहा कितने जनरली एक्स के ऊपर कंपनी एक्वायर होती है? वो कहेगा इतना। अच्छा मेरी कंपनी सिक्स एक्स पे एक्वायर हुई है, मेरी कंपनी एक्वायर करवा दी है, मेरी कंपनी भेज दी है। मतलब ये आपको टेक्निक बता रहा हूँ किस तरीके से अपनी Personality को दिखाना है और आप जो चीज़ें डालना चाहते हो। देखो Personality क्या है, स्टार्टिंग में हमने Personality को डिटेल में समझा था, पर यहाँ पे Personality की वो करेक्टरिस्टिक्स जो हमारी ऑडियंस के दिमाग में हम डालना चाहते हैं, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। एक इंसान है, एक मैं हूँ, मैं अगर बात करके चलूँ तो मेरी Personality क्या है, मुझे खाना पसंद है। जो लोग मुझे फॉलो करते हैं उनको पता है मुझे खाने में क्या पसंद है, कमेंट बता रहा था। कैसे पता है? मैंने अपनी Personality कन्वे करी है। जिन लोगों को मेरे बारे में पता है उन लोगों को पता है मैंने किस टाइम काम शुरू किया था और मैं कितनी मेहनत करता था। जो लोग मुझे फॉलो करते हैं उनको पता है मैंने कंपनी बेची है। जो लोग मुझे फॉलो करते हैं उनको पता है पिछले साल मेरी पर्सनल लाइफ में क्या क्या हुआ। तो बेसिकली मैं क्या करता हूँ, मैं अपनी Personality के अंदर बहुत सारी चीज़ें प्लग इन करना शुरू कर देता हूँ। अगर आप अभी भी देखोगे इस Video के अंदर मैंने बहुत सारी चीज़ें प्लग इन करी है। मैंने आपको बहुत सारे अपने शूट्स के बारे में प्लग करके बता दिया, बहुत सारे अपने चैनल्स के बारे में बता दिया कि भाई Sahil Khanna टॉक शो में हम ऐसा करते हैं, आवाज़ वॉइस में हम कम्युनिटी बिल्ड कर रहे हैं, इसमें ये कर रहे हैं, ये कर रहे हैं। कहीं ना कहीं मैं आपको करेक्टरिस्टिक्स अपनी बताए जा रहा हूँ ना, और उसको बेस्ड ऑन डेटा प्रूफ करे जा रहा हूँ। तो इसी तरीके से आपको भी करने की कोशिश करना है। और सबसे आखिरी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि मैंने शायद पाँच छः एपिसोड के बाद में सीखी, वो है नेटवर्क एंड रेफरल्स। आप जिन भी गेस्ट से मिलते हो, अगर आप उनसे नेटवर्क बना के रखते हो और उनको कहते हो यार अगर आपके नेटवर्क में कोई है तो प्लीज़ रेफर कर दो, तो वो रेफर कर देते हैं। तो अगर मैं अपनी बात करके चलूँ तो मुझे सबसे ज़्यादा रेफर रितेश जी ने दिया है। मतलब मैं कहूँगा छः सात एपिसोड्स तो उन्होंने करवा दिए होंगे मेरे। मतलब मैं उनको बोलता था कि सर मेरे को इस कैटेगरी में कोई चाहिए, व्हाट्सएप ग्रुप बना के कनेक्ट कर देते थे। बाकी मेरे मेंटर भी है, उन्होंने भी मुझे बहुत सारे लोगों से कनेक्ट कराया।
बाकी मैं होता था और एक लड़का है वंश, वो और मैं मिलके मेल मेल खेलते थे और बहुत सारे लोगों को मेल मिलता था और करेक्ट हो जाता था। तो हमने फिजिकली बहुत किया है और नेटवर्क से भी बहुत सारी चीज़ें होती हुई दिखाई दी है। बाकी मुझे ऐसा लगता है अगर मैंने रेफर्स को और ज़्यादा अच्छे तरीके से एक्सप्लोर किया होता तो शायद मैं और ज़्यादा शूट कर पाता। जल्दी हम फिर से रीस्टार्ट कुछ करने वाले हैं, तो वहाँ पे आप देखना किस तरीके से अब मैं नया डायरेक्शन ऑफ podcast शुरू करूँगा, यहाँ पे नया टाइप ऑफ कंटेंट क्रिएट करूँगा, नए तरीके से करूँगा। अब बात करते हैं हम सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में, वो है एडिटिंग। हमारे पास में फुटेज आ गई है, हमने शूट वूट कर लिया है, उसको करना है उनको एडिट। अब एडिट के भी ना अलग-अलग तरीके हैं। अगर मैं अपनी बात करके चलूँ तो मुझे लगता है कि एडिटिंग कंट्रोल ना मुझे अपने पास चाहिए। मैंने कई लोगों को देखा है वो एडिटिंग को आउटसोर्स कर देते हैं। आपको एक हज़ार रुपये से दस हज़ार रुपये तक के एडिटर्स मिलेंगे इंडिया के अंदर जो podcast एडिट करके देते हैं। मान के चलो एक हज़ार बारह सौ वाले भी ठीक ठाक एडिट करके देते हैं, कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं होती है। अगर आप फोर के एट के एडिट करवा रहे हो तो आपको वो दस हज़ार वाले लोगों पे जाना पड़ेगा, बट अगर आप फुल एच डी तक करवा रहे हो तो हज़ार बारह सौ रुपये में लोग आपको एडिट करके दे देते हैं। बट मुझे ऐसा लगता है कि अगर एडिटिंग का कंट्रोल आप अपने पास रखते हो तो आप कॉन्वर्जेशन को भी और बेटर तरीके से कंट्रोल कर पाते हो। जैसे क्या होता है, कई बार गेस्ट आते हैं हमारे पास में तो वो बोल रहे होते हैं और मेरा मन नहीं होता उनको इंटरप्ट करने का। मैंने कहा चलते रहने दो, चलते रहने दो। बट एक्चुअली वो जो बोल रहे होते हैं ना उस टाइम पे ना ऑडियंस का रिटेंशन घट रहा होता है। वो जो दिख रहा होता है यार ये जो बोल रहे हैं दिस इज़ बोरिंग, ये नहीं चलेगा। तो हम क्या करते हैं एडिटिंग के अंदर उस चीज़ को काट देते हैं। अगर हम किसी और थर्ड पार्टी वाले बंदे से एडिटिंग करवाते हैं तो उसके पास में ना उतना कंट्रोल नहीं होता, वो बीच का कंटेंट काट नहीं सकता। ज़्यादातर लोगों को लगता है एडिटिंग का मतलब होता है बस कट मार दिए, जब मैं बोल रहा हूँ मुझे दिखा दिया, जो दूसरा बोल रहा हूँ दूसरे को दिखा दिया, बीच बीच में एक वाइड एंगल फ्रेम दिखा दिया या side by side angle frame दिखा दिया। बट एक्चुअली अगर मैं अपनी बात करके चलूँ तो हम तो कोशिश करते हैं उसको अपने हिसाब से कंट्रोल करने का भी, जहाँ पे चीज़ें स्ट्रेच्ड लग रही है उसको काटा जाए। अगर कोई दो घंटे का भी शूट हो रहा है तो हो सकता है कि जब उसका फाइनल निकले वो एक घंटे का ही हो। यहाँ पे मैं एग्जांपल देना चाहूँगा, अभी रिसेंटली मैंने एक शूट किया था किसी के साथ में, मैं नाम नहीं लूँगा, वो Video रिलेटिवली जब शूट करी थी तो एक घंटा प्लस की थी, बट फाइनली जब वो Video आई तो बीस पच्चीस तीस मिनट के आसपास की थी, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें कट गई, बहुत सारी चीज़ें अनाप शनाप थी, इसकी कोई सेंस नहीं थी। बट अगर मैं रूल्स की बात करके चलूँ तो रूल तो ये कहता है अगर आप podcast कर रहे हो तो वो एक रॉ कॉन्वर्जेशन होनी चाहिए। तो सिंपल सी बात, स्टार्ट किया और एंड किया, जो भी बात है उसको सीधा सीधा अपलोड कर दिया। ज़्यादा से ज़्यादा आपको एडिटिंग करनी है, जब मैं बोल रहा हूँ तो मैं दिखाई दूँ, सामने वाला देख रहा हूँ तो सामने वाला दिखाई दे, बीच बीच में मेरे एक्सप्रेशंस कर दिए, कुछ कर दिया। बट मैं जिस थ्योरी वाला बंदा हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि सामने वाली ऑडियंस जो मेरा कंटेंट देख रही है उनके टाइम की वैल्यू है, तो मैं उस वैल्यू को इम्प्रूव करने के लिए क्या-क्या कर सकता हूँ मैं उसकी भी कोशिश करता हूँ। जैसे अगर हम इस Video की बात करके चलें, आप देखोगे बहुत सारे ओवरलेज है।
बहुत सारी चीज़ें हमने जो मैंने बताई है कि एडिटिंग ऐसी होती है वैसी होती है, मैंने आपको दिखाया है। मैंने कहा ऐसी Video हमने एडिट करी थी, इसमें ये किया था, वो आपको कॉन्टेक्स्ट दिखाया है मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूँ, किस फ्रेम की बात कर रहा हूँ। तो सिमिलरली यही सेम लॉजिक मैं podcast में भी करने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि जैसे अगर मैं एस्ट्रोलॉजिकल podcast की बात करके चलूँ तो वहाँ पर लोग बता रहे हैं अगर आपके पहले घर के अंदर ये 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 है तो आप ये हो। अब सिंपल सी बात नहीं पता लोगों को यार पहला घर क्या होता है, कहाँ है पहला घर, बहुत कॉम्प्लेक्स चीज़ें हैं। तो हमने क्या किया, उसको सिंप्लीफाई करने के लिए फोटोज दिखानी शुरू कर दी। एक वास्तु एक्सपर्ट आए, उन्होंने बोला अगर आपके घर की नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन के अंदर ये है तो ये हो जाएगा। भाई नहीं समझ में आता नॉर्थ वेस्ट कहाँ पे है, तो हमने एक इमेज दिखा दी जहाँ पे दिखा दिया कि भाई ये घर है, इसके अंदर ये सेंटर है, ये नॉर्थ है, तो ये दिस इज नॉर्थ वेस्ट, जिससे लोग रिलेट कर पाए हम क्या बोल रहे हैं, उनको समझ में आना शुरू हो जाए। तो अगर मैं अपना रूल बताऊं तो भाई मैं एडिटिंग में कंट्रोल पसंद करता हूँ। सिंपल सी बात, एडिटिंग का मतलब चिंगारियां निकालना नहीं है। आज के टाइम पे हम देख रहे हैं बहुत सारे लोग ना एडिटिंग के अंदर बहुत सारे एडिटिंग कर रहे हैं, पीछे से चीज़ें निकाल रहे हैं, आगे वी एफ एक्स डाल रखा है, दुश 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 दुश। उनको लगता है हर पाँच सेकंड में कोई ना कोई चीज़ चेंज होनी चाहिए। मुझे भी ऐसा लगता था कि भाई ऐसा बहुत सारे लोग करते हैं तो चीज़ें सही होगी, बट मुझे ऐसा लगता है आज के टाइम पे कि भाई पर्सनल कनेक्ट नहीं बन पाता। अगर आप सिर्फ म्यूज़िक की वजह से और बाकी चीज़ों की वजह से लोगों के अटेंशन स्पैन को अपनी तरफ ला पा रहे हो तो लोग आपको ट्रस्ट नहीं कर रहे हैं, वो सिर्फ शायद वो चिंगारियों के लिए आपको देख रहे हैं। अभी देखना आप आधे वाले छः आठ महीने के अंदर मैं आपको ट्रेंड प्रेडिक्ट करके बता रहा हूँ, ये जो फास्ट पेस एडिटिंग होती है ना, बहुत ज़्यादा एडिटिंग करते हैं जो लोग, चिंगारियाँ निकालते हैं, फोटोज चेंज होती है, ये होता है वो होता है, वो कम होता चला जाएगा, और जो नहीं कम करेगा वो ऑब्सोल्यूट हो जाएगा। क्योंकि लॉन्गर फॉर्म ऑफ कंटेंट के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ रहेगी कनेक्शन। आपका और मेरा कनेक्शन कितना अच्छा है, जितना अच्छा कनेक्शन होगा उतना ज़्यादा आप मुझ पर ट्रस्ट करोगे, उतना ज़्यादा मेरा कंटेंट देखोगे। अगर मेरा कंटेंट अच्छा होगा आप मुझ पर अच्छा ट्रस्ट करोगे, चिंगारियाँ निकले ना निकले आपको कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर मेरा कंटेंट बेकार होगा आप मुझ पर ट्रस्ट नहीं करोगे, मैं कितनी चिंगारियाँ निकाल दूँ कुछ नहीं होगा। और मुझे ऐसा लगता है अगर बहुत ज़्यादा आप एडिटिंग करते हो, फास्ट पे एडिटिंग करते हो, तो उसके अंदर ना लोग आप पे ट्रस्ट नहीं कर पाते, क्योंकि कनेक्शन नहीं बन पाता। एडिटिंग को कभी डिटेल के अंदर किसी वर्कशॉप के अंदर कवर करेंगे, क्योंकि मुझे लगता है अपने आप में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। podcast के अंदर एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है इंट्रो। मुझे ऐसा लगता है इंट्रो ना बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपकी Video की ग्रोथ के अंदर। इंट्रो में हम करते क्या है, इंट्रो में जो हमारी Video के इंपॉर्टेंट पार्ट्स होते हैं, सेंसेशनल पार्ट्स होते हैं, उनको आगे कर देते हैं। हमारे एक podcast के अंदर ना बहुत सारी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में बात हुई होती है, बट वो स्टार्टिंग में तो हम नहीं बता सकते ना इस इस चीज़ के बारे में बात हुई है, क्योंकि वो Video दस मिनट की नहीं है। जो हमारा कंटेंट बना है वो एक घंटा प्लस का ही है। तो एक घंटे प्लस के कंटेंट में हो सकता है हमने पंद्रह बीस टॉपिक्स के बारे में बात करी हो, तो स्टार्टिंग के अंदर वो पंद्रह बीस टॉपिक्स दिखा दे जो जो रेलेवेंट है, उससे लोगों को पता लग जाता है भाई कंटेंट में क्या मिलने वाला है। तो मैंने यहाँ पे ट्रिक क्या करी Sahil Khanna टॉक शो के अंदर, मैंने एक एक्सपेरिमेंट किया कि अगर मेरी पैकेजिंग मेरे इंट्रो से रिलेटेबल होगी तो उसके बाद मेरा कंटेंट कुछ भी हो तो क्या इससे इंपैक्ट पड़ेगा या फिर नहीं पड़ेगा। समझाने की कोशिश करता हूँ। मेरा थंबनेल जो बात कह रहा है, मेरा टाइटल भी वही बात कह रहा है और मेरी इंट्रो भी वही बात कह रही है। अगर ये तीनों चीज़ें अलाइन करेगी ना तो लोग हमारी Video पे टिक जाते हैं।
और ऐसा मैंने देखा अगर छः सात मिनट आपकी Video में टिक जाए तो लंबे टाइम तक आपकी Video देखता है। कंटेंट में दम होगा तो बार बार आपके कंटेंट की तरफ आएगा। धोखा नहीं करना है कि आपने जो बात करी है थंबनेल के ऊपर, पैकेजिंग के ऊपर, वो है ही नहीं। बट अगर आप एक वाइडर टाइम को अप्रोच करके एक थंबनेल बनाते हो तो चांसेस हाई है कि वो चले। तो इंट्रो के अंदर मैं पर्सनली लेवल पे कोशिश करता हूँ एक स्टोरी बनाना कि भाई जो थर्टी फोर्टी सेकंड के मेरा इंट्रो बनाया है ना, उस थर्टी सेकंड के इंट्रो के अंदर जो पाँच सेकंड है वो शायद दो मिनट पे है, अगले पाँच सेकंड चार मिनट पे है, अगले दो सेकंड शायद बीस मिनट पे है, अगले थर्टी मिनट के ऊपर है, उसके बाद में शायद लास्ट के अंदर वो बात हुई है। और उन सब कट्स को मैंने इकट्ठा किया और ऐसा कुछ क्लब किया है कि ऐसा लग रहा है वो स्टोरी है। मैं आपको कुछ इंट्रोज दिखाता हूँ Sahil Khanna टॉक शो की, आपको ऐसा लगेगा Video इस बारे में है, बट एक्चुअली वो अलग अलग टॉपिक्स के बारे में बात हुई है और वो इतना अच्छे तरीके से लग रहा है कि बंदे ने कॉन्स्टेंटली वही बात बोली है। बट मान के चलो वो जो एक एक क्लिप्स है ना वो अलग अलग जगहों से आई है। एक दो एग्जाम्पल देखो, कृष्ण जी ने कुछ एक्टिविटीज़ करी जिसकी वजह से उनको अगले जन्म में वो भुगतना पड़ा है, बट वो तो डेस्टिनी का पार्ट था, तो अगले जन्म में वो क्यों भुगतना पड़ रहा है। तिथि हमारे हिंदू कल्चर के अंदर चल रहा है तिथि वाला सीन, जो कि हर चौदह दिन की है, अंग्रेजों का है तीस दिन इकतीस दिन। तो हम जो मंडे ट्यूसडे वेंसडे थर्सडे खेल रहे हैं वो कर रहे हैं अंग्रेजों के हिसाब से, बट कई बार क्या होता है दो तिथि एक ही डेट को लाई कर जाती है, तो आइडली दो दिन एक दिन पे भी लाई करने चाहिए। आज मैं सोच रहा हूँ मंगलवार को दाढ़ी नहीं काटनी काटनी है, कुछ ही नहीं करना, बट एक्चुअली तिथि के हिसाब से शायद वो मंगलवार ही नहीं है।
शुक्र होता है डिटेलिंग, आपका जो वीनस है वो भी आपका एट्थ हाउस में है। सेकंड बॉक्स ये हमारा पैसे को दिखाता है, फाइनेंस को दिखाता है, एसेट्स को दिखाता है और हमारी फैमिली को भी दिखाता है।
केतु और मार्स साथ में बैठा है यार,
तो आपकी स्किल्स फाइनेंस में, मनी में, एसेट्स में एंड marketing में।
देखो जादू हो रहा है ना, मेरे को जो जानता है उसको पता है मैं ये काम कर रहा हूँ।
टेंथ आपकी नॉर्थ बन रही है और ऑर्ब के नेम के हिसाब से E N E east of north east भी बन सकती है। तो अगर आप नॉर्थ में या ई एन ई में मंगल का कोई भी सामान रख दोगे तो आपका करियर और अच्छे से चलने लग जाएगा, नेम फेम बढ़ने लग जाएगा।
अब एडिटिंग का काम यहीं पे खत्म नहीं हुआ है, इंट्रो पे खत्म नहीं हुआ है, हमको रीपर्पस भी तो करना है। अभी रीपर्पस क्या होता है, हमारे जो लॉन्गर फॉर्म कंटेंट है, सिंपल सी बात, मैंने एक घंटे का कंटेंट शूट कर लिया, अब मैं एक घंटे वाली ऑडियंस को ये अप्रोच कर पा रहा हूँ, क्यों ना उस कंटेंट को मल्टीपल ऑडियंस के लिए ऑप्टिमाइज किया जाए। मैं शॉर्ट वाली रील वाली ऑडियंस को भी इसी कंटेंट से ऑप्टिमाइज कर सकूँ, मैं फेसबुक पे भी इसी कंटेंट में से कहीं पे ले जा सकूँ, मैं जो लोग छोटा कंटेंट देखना पसंद करते हैं, एक घंटा वाला नहीं देखते, पाँच सात मिनट वाला देखते हैं, उनको भी मैं यहाँ से अट्रैक्ट कर सकूँ। तो क्या करना है, हमको शॉर्ट की स्ट्रैटेजी बनानी है और हमको माइक्रो वीडियोस की स्ट्रैटेजी बनानी है। दोनों स्ट्रैटेजी समझाने की कोशिश करता हूँ हम किस तरीके से करते हैं।
शॉर्ट की बात करके चले तो शॉर्ट अपने आप में एक Video होनी चाहिए। शॉर्ट के अंदर स्टार्टिंग में हुक होना चाहिए, मतलब कोई चीज़ अट्रैक्ट कर रही हो। जितना ज़्यादा मासी शॉर्ट बनाओगे उतने ज़्यादा चांसेस है चलने के। अभी रिसेंटली हमने एक यूट्यूब वर्कशॉप करी थी, वहाँ पर इसको डिटेल में समझाया था क्या है क्या नहीं है, आप उसको देख लेना, उसमें डिटेल में वाली चीज़ समझा रखी है। अगर मैं एक माइक्रो कंटेंट या फिर क्लिप कंटेंट की बात करके चलूँ जो कि चार पाँच पंद्रह मिनट तक का है, उस कंटेंट के अंदर भी हम कोशिश करते हैं जो हमने Video बनाई है उस Video के अंदर मान के चलते हैं हमने पांच टॉपिक के बारे में डिस्कस करी थी, तो एक Video एक टॉपिक के बारे में हो गई, एक Video एक टॉपिक के बारे में हो गई, एक के बारे में हो गई, एक के बारे में हो गई, एक के बारे में हो गई। मैं बात करता हूँ। तो अब क्या हुआ, शॉर्ट के अंदर हम क्या कर रहे हैं, जो एक टॉपिक है इस टॉपिक के अंदर भी हमने पांच सब टॉपिक्स के बारे में बात करी थी, तो एक Video यहाँ से बन गई, एक यहाँ से बन गई, यहाँ से बन गई, यहाँ से बन गई, यहाँ से बन गई। ये जो वीडियोस बनी है ये शॉर्ट है, ये एक मिनट से नीचे है। अगर आप हमारी कोई भी शॉर्ट देखोगे,
ये अफेयर मेजरली वीनस से पता चलता है। वीनस आपका लस्ट है ना, उसको दर्शाता है, और चंद्रमा से पता चलता है। चंद्रमा भी आपके लस्ट को दर्शाता है, चंद्रमा भी आपकी इमोशंस को, डिज़ायर्स को दर्शाता है। अब वीनस अपने आप में बड़ा प्यारा प्लेनेट है, थर्ड हाउस का वीनस, फिफ्थ हाउस का वीनस बड़ा अच्छा है, लेकिन इसको अगर राहु का साथ मिल जाएगा तो वीनस एस्पेक्टेड बाय राहु या राहु के साथ बैठा हुआ है तो इसका अफेयर होगा, ठीक है, क्योंकि अब इसका लस्ट घर तक नहीं टिका है, घर के बाहर भी है। और वीनस राहु का अगर संयोग है हॉरोस्कोप में तो आपका अफेयर पकड़ा जाएगा, क्योंकि राहु एक्सट्रीम की बात करता है, एक्सट्रीम की भाई फैला के करो भाई।
दुनिया का मोस्ट पावरफुल मंत्र जिसको नासा, पूरा यूनिवर्स जिसको मान चुका, साइंटिफिकली प्रूव कर दिया कि हाँ ये बेस्ट है, गायत्री मंत्र। गायत्री मंत्र एक ऐसा मंत्र है जिसके कोई नेगेटिव इफेक्ट्स है ही नहीं। आपका कोई प्लेनेट कोई खाने में बैठा हो, आप गायत्री मंत्र कर लो, सबको सूट करेगा, सबके लिए अच्छा।
अगर आप गौ माता के पास खाली खड़े होंगे पाँच सात मिनट, आपका डिप्रेशन कम होना शुरू हो जाएगा। गौ माता का और ऐसा है, ऑटोमेटिकली डिप्रेशन भाग जाएगा। डिप्रेशन नाम की चीज़ आपको आएगी नहीं। बस गौ माता का ऑरा ऐसा है कि आपके डिप्रेशन के सिम्टम्स को किल कर। तो सिर्फ एक गौ माता की सेवा से ही आपने समस्त प्लैनेट्स को साध लिया।
अगर आप हमारी कोई भी Sahil Khanna टॉक शो की शॉर्ट देखते हो, वो सारी अपने आप में कंटेंट है, आपको कुछ ना कुछ उसमें सीखने को, इमोशन, कुछ ना कुछ चीज़ें निकल के आ रही है। हम कोई सूखा नशा नहीं कर रहे, कोई भी बात डाल दी और उसका कोई सेंस नहीं है। मैंने ऐसा देखा है, अगर आप शॉर्ट डालते हो तो शॉर्ट से आपके जो मेन कंटेंट है उस पर ट्रैफिक बढ़ना शुरू हो जाता है। एक Video थी सपने के रिगार्डिंग, वो वाली Video हमारी यूट्यूब पे भी चली है, इंस्टाग्राम पे भी बहुत ज़्यादा चली है। और जैसे ही वो वीडियोस चलनी शुरू हुई है ना, हमारा जो मेन लॉन्गर फॉर्म कंटेंट था वो भी चलना शुरू हो गया है। तो शॉर्ट वाली ऑडियंस भी लॉन्ग फॉर्म के ऊपर जा रही है। अब रीपर्पस करते वक्त एक चीज़ का जरूर ध्यान देना है कि हर प्लेटफॉर्म अलग है और प्लेटफॉर्म का डिस्ट्रीब्यूशन अलग है।
हमारा जो कंटेंट बना है वो सेम कंटेंट अगर हम उठा के फेसबुक पे डाल देते तो शायद ना चले। देखो मैं जैसे समझाता हूँ, एस्ट्रोलॉजी वाला कंटेंट है वो यूट्यूब पे चल रहा है, वो फेसबुक पे भी चलेगा क्योंकि वहाँ पे उस टाइप की ऑडियंस बैठी है। बट अगर मैं हाईली टेक्निकल कंटेंट बना रहा हूँ यूट्यूब पे और वो यूट्यूब पे चल रहा है, जैसे इस Video की बात करके चले या फिर हमने फंडिंग वर्कशॉप करी थी, वो फेसबुक पे नहीं चलेगा, वो शायद लिंक्डइन पे चल सकता है, बट लिंक्डइन हमको इतनी लंबी वीडियोस डालने की प्रिविलेज नहीं देता है। तो हमको क्या करना है, हमको हर प्लेटफॉर्म को समझना है। फेसबुक पे मम्मी पापा लोग हैं या फिर टीयर टू टीयर थ्री वाले लोग हैं, इंस्टाग्राम पे रिलेटिवली यंग लोग बैठे हैं। अगर हम यूट्यूब पे बात करके चले, यूट्यूब पे हर टाइप के लोग बैठे हैं, तो हर टाइप की आपको ऑडियंस मिल जाती है। ट्विटर के ऊपर सूडो इंटेलेक्चुअल्स बैठे हैं या इंटेलेक्चुअल्स भी बैठे हैं और नेगेटिव लोग भी बहुत सारे बैठे हैं, पॉलिटिक्स डिस्कशन करने वाले लोग बैठे हैं। तो अगर आप जिस टाइप का कंटेंट बना रहे हो आपको समझना पड़ेगा, आपको उनके ऊपर अगर आप डिस्ट्रीब्यूट करोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर मैंने एक Video बनाई जिसके अंदर business के बारे में बात करी थी, बट वहाँ पे कहीं ना कहीं कोई पॉलिटिकल बात कर दी, तो उसको अगर मैं ट्विटर पे शेयर कर दूँ तो चांसेस है। वहाँ पे मैंने कोई जेनरिक बात कर दी, मोटिवेशनल बात कर दी, उस कंटेंट को उठा के अगर मैं फेसबुक पे डाल दूँ तो वो चल जाएगा। आइडियली ऐसा कहा जाता है कि आपको हर प्लेटफॉर्म के लिए अलग अलग तरीके से शूट भी करना चाहिए, बट मैं मान के चल रहा हूँ अगर रीपर्पस कर ही रहे हो तो क्यों ना हम बीस वीडियोस बनाए, बीस वीडियोस में से हो सकता है बीसों की बीसों यूट्यूब पर चल जाए, हो सकता है उसमें से छः सात फेसबुक पे चल रहा है, हो सकता है उसमें चार पाँच ट्विटर पे चल रहा है, हो सकता है लिंक्डइन के ऊपर भी पाँच छः चल रहा है। तो हम इस टाइप की स्ट्रैटेजी भी बना सकते हैं। अब फाइनली बात करते हैं पैकेजिंग के बारे में, थंबनेल के बारे में। थंबनेल को मैं किस तरीके से ट्रीट कर रहा हूँ करेंटली, मैं बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंटेशन कर रहा हूँ। मैं मान के चल रहा हूँ कि मेरा जो थंबनेल है वो स्टैंड आउट होना चाहिए मेरी ऑडियंस के अंदर, जो बाकी लोग बना रहे हैं उन जैसे। तो मैं क्या करता हूँ, जिस टॉपिक में मेरे कंटेंट बनाना है ना, मैं सर्च मारता हूँ लोग क्या क्या थंबनेल्स बना के बैठे हैं और मैं उनसे स्टैंड आउट करने की कोशिश करता हूँ। अगर आप देखोगे हमारे थंबनेल का एक टेम्पलेट है, एक साइड पे मैं बैठता हूँ, एक साइड पे गेस्ट बैठते हैं, ऊपर की साइड पे हम टेक्स्ट लिखते हैं, नीचे की साइड पे एक बैनर बनाते हैं, वहाँ पे भी कुछ ना कुछ लिख देते हैं। तो जो नीचे की साइड होती है वहाँ पे हम आज के टाइम पे जैसे मुझे दिखता है कि रेमेडीज नाम का वर्ड चल रहा है, तो हम नीचे रेमेडीज लिखेंगे और कंटेंट में भी कहीं ना कहीं रेमेडीज की बात जरूर कर लेंगे। ऊपर वाली जो जगह होगी वहाँ पे हम डालेंगे जो हमारा कंटेंट जिसके अराउंड है, और जो हमने थंबनेल के अंदर ऊपर की साइड पे डाला है उसी के अराउंड कॉन्टिन्यूशन के अंदर हमारा टाइटल होना चाहिए। मतलब अगर आप थंबनेल देखते हो, टाइटल की स्टार्टिंग वाली चीज़ पढ़ते हो, तो दोनों एक कहानी बनाती है और दोनों की दोनों जितनी वाइड हो सकती है उतनी वाइड कोशिश करते हैं हम Sahil Khanna टॉक शो पे। अगर आप यहाँ पे देखते हो तो यहाँ पे हम थंबनेल में बहुत ही क्लीन स्ट्रैटेजी रख रहे हैं कि एक ग्रुप वाला फोटो होती है, एक ग्रुप फोटो के अंदर वो पीछे लिख देते हैं टॉपिक क्या है, बात खत्म। तो हम फेमिलियरिटी बना रहे हैं लोगों की, भाई हम इस टाइप का कंटेंट बनाते हैं, किसी ने हमारी एक Video देख ली, उसको पता लग गया हमारा थंबनेल ऐसा होता है, ऐसा थंबनेल्स ज़्यादातर लोग बना नहीं रहे, तो जैसे ही हमारा थंबनेल दिखाई देगा लोगों को अगर देखनी होगी तो हमारा कंटेंट देख लेंगे। तो मुझे ऐसा लगता है ये वाला जो सेक्शन था ना, इस वाले सेक्शन के अंदर मैंने सोशल मीडिया एंटरप्रेन्योरशिप में भी बात कर रखी है, वहाँ पे Video एडिटिंग, थंबनेल्स, विमनेल्स, इन सब के ऊपर अलग से वीडियोस बनाई थी।
अगर अभी हमने रिसेंटली जो यूट्यूब वर्कशॉप करी थी वहाँ पर भी हमने इसके बारे में डिटेल में बात करी थी। तो ये सारी चीज़ें मैं बार बार बता चुका हूँ, तो मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करता उन सारी चीज़ों को रिपीट करने के लिए। तो जो हमारी वर्कशॉप होने वाली है उस वर्कशॉप के अंदर हम इसको डिटेल के अंदर करके देखिए प्रैक्टिकली। अभी तक हम सिर्फ बातें कर रहे हैं ऐसा होता है ऐसा होता है, यहाँ पे हम कोशिश करेंगे आप Video शूट करो, आप ही की पैकेजिंग आप ही खुद बनाओ, आप ही इंट्रो बनाओ, मज़ा आएगा। अब हमारा जो अगला चैप्टर है वो मोनेटाइजेशन के ऊपर। अब किस तरीके से पैसे कमाने, भाई शूटिंग हो गई, एडिटिंग हो गई, सब कुछ हो गया है, पैसा कैसे बनाए? देखो पैसा बनाने का सबसे आसान तरीका, आप स्पॉन्सर्स ले आओ। This video sponsored by dash बंदा, this video is sponsored by dash बंदा। तो जैसे आप कंटेंट में गेम में बढ़ते हो ना, तो लोग अपने आप आपको अप्रोच करने लग जाते हैं, अप्रोच करते हैं और आप उनको अपना रेट देते हो और काम करते हो। दूसरा तरीका ये है, आप लोगों को अप्रोच कर सकते हो। जैसे एग्जांपल के लिए आपने स्टार्ट करी, आपके पास में अच्छे कंटेंट है, पंद्रह सीरीज का कंटेंट है जो बहुत अच्छा है, तो आप ब्रांड को अप्रोच कर सकते हो। जैसे अगर मैं बात करके चलूँ रणवीर अलाहाबादिया की, तो उसकी एक देखोगे एक सीजन आता है जहाँ पे कभी डर के आगे जीत होता है, कभी कुछ होता है, तो वो दस एपिसोड पंद्रह एपिसोड इकट्ठे स्पॉन्सर ले लेता है किसी ब्रांड के साथ। अगर आप चाहो तो टाइटल स्पॉन्सर भी ले सकते हो, और मुझे लगता है अगर टाइटल स्पॉन्सर मिल जाए तो मज़ा आ जाता है, एकदम टेंशन फ्री गेम हो जाती है। टाइटल स्पॉन्सर का मतलब क्या हुआ, Sahil Khanna talk show brought to you by X Y Z company. हमेशा हमारा जो भी शो होगा वो आपके ब्रांड नेम के साथ में जुड़ जाएगा। तो कुछ कुछ लोग करते हैं ऐसा जो कि ब्रांडेड कंटेंट बनाते हैं, और मुझे लगता है इससे ना आपको एक फिक्स इनकम मिलनी शुरू हो जाती है। इसके अंदर क्या होता है, आपको साल का पैसा मिलेगा और जो पर Video के खर्चे होते हैं वो भी देखे जाते हैं ब्रांड के थ्रू। तो एक तरह से नौकरी हो जाती है, बट होती खुद का business है कि आपको फिक्स पैसा भी मिल रहा है, इंक्रीमेंट भी हो रहे हैं, सब कुछ हो रहा है और आप रिलैक्स भी रहते हो। और नॉर्मली ऐसा देखा है कि एक बार कोई टाइटल स्पॉन्सर ले रहा था, वो सीरीज फिर उसी टाइटल के अंडर चलती रहती है बार बार। अगला मोनेटाइजेशन का तरीका है जिसको मैं प्रेफर करता हूँ। अगर आप देखोगे मैंने ऑलमोस्ट एक डेढ़ साल से ज़्यादा स्पॉन्सर्स नहीं करे और मुझे पसंद भी नहीं है क्योंकि मेरा खुद का प्रोडक्ट है, मैं खुद का digital marketing का कोर्स बेच रहा हूँ, मैं खुद के अपने प्रोडक्ट्स बेच रहा हूँ, तो क्यों ना मैं अपने आप को मार्केट करूँ। एक ब्रांड से अगर मैं दो लाख रुपए ले रहा हूँ मान के चलो, तो मैं उसको कम से कम चार पाँच लाख का business दे रहा हूँ, तभी मुझे दो लाख रुपए दे रहा होगा ना, तो क्यों ना वो चार पाँच लाख रुपए मैं कमा लूँ। अभी ब्रांड का मैंने मार्केट किया, अपने ट्रस्ट ट्रांसफर किया, कल को उन्होंने कोई सर्विस अच्छी नहीं दी, नाम तो मेरा खराब होगा, पर मुझे पता है कि अगर मेरे पास में business क्रिएट हो रहा है तो मेरे को कोई टेंशन नहीं है ना, पैसा बन रहा है और हम सर्विस अपने हिसाब से दे पा रहे हैं, मुझे अपने प्रोडक्ट पे भरोसा है। और अभी कहानी खत्म नहीं हुई है, एक बोनस टिप्स भी दे देता हूँ कुछ। सबसे पहली चीज़, कभी भी आपको कंटेंट क्रिएटर बनना है, चाहे पॉडकास्टर बनना है, कुछ भी बनना है, एक फीडबैक लूप की बहुत ज़्यादा जरूरत है। आपको ऑडियंस से सीखना है कि क्या आप गलत कर रहे हो और कैसे उसको इंप्रूव कर सकते हो। तो जैसे मैं Sahil Khanna टॉक शो की बात करके चलूँ तो Sahil Khanna टॉक शो में बहुत सारी कमेंट्स आ रही थी कि आपका जो बैकग्राउंड है वो अच्छा नहीं लग रहा है, अच्छा नहीं लग रहा है। बहुत सारे लोगों से आई है वो वाली बात। देखो हर एक बंदे की बात नहीं सुननी है, बट जब एक ही बात को बहुत सारे लोग कह रहे हो तो वो कोई बात होती है इंपॉर्टेंट सुनने वाली।
तो हमने क्या किया, हमने अपना बैकग्राउंड चेंज कर दिया। उसके बाद मैं गेस्ट के साथ में साइड साइड में बैठता, क्योंकि मेरे को ऐसा लगता कैमरे में देखना होता था, तो लोग कहते थे आप गेस्ट की तरफ नहीं देखते। मैंने गेस्ट की तरफ देखने लगा तो मेरी आंखें ऐसे हो गई, तो लोगों का कमेंट आने लग गया आपकी आंखें टेढ़ी होती है। अब सिंपल सी बात, बीइंग अ कंटेंट क्रिएटर मेरा हमेशा दिमाग चलता है, मेरा फेस कैमरे के आगे दिखना चाहिए, पर मैं गेस्ट को भी देख रहा हूँ तो मैं टेढ़ा लग रहा हूँ। तो हमने क्या किया, हमने सेटअप ही चेंज कर दिया। फिर मुझे एक दो लोगों ने सजेस्ट किया जिनको मैं अच्छा मानता हूँ, उन्होंने कहा कि आप इस टाइप का सोफ़ा यूज़ कर रहे हो, इसकी वजह से पीछे का बैकग्राउंड कट रहा है, आपके जो स्टूडियो की लुक है वो सब कुछ दब रही है। मेरे को बात तो सही है, हमने चेयर चेंज कर दी। तो सिंपल सी बात, फीडबैक लूप जब जैसे जैसे लेते रहते हो ना, इंप्रूव होते जाते हो एज ए कंटेंट क्रिएटर। अगर आप चाहो तो अपने गेस्ट से भी फीडबैक ले सकते हो कि आपको क्या लगता है कि क्या मैंने आपको अनकंफर्टेबल फील तो नहीं कराया, क्या मैं कोई और बेटर क्वेश्चन पूछ सकता था, कहीं मेरे में कमी तो नहीं रह गई, कोई भी ऐसी चीज़ जो आप मेरे को इंप्रूवमेंट के लिए बता पाओ। तो बेसिकली जितना ज़्यादा अपने आप को इंप्रूव करोगे उतना ज़्यादा नेक्स्ट लेवल चले जाओगे। तो सिंपल सी बात, practice makes a man perfect, but practice makes a man perfect जो कि फीडबैक लूप लेता है। अगली टिप इसके अंदर मैं ये देना चाहूँगा कि एक क्रिएटर का माइंडसेट होता है, एक ऑडियंस का माइंडसेट होता है, आपको दोनों समझना पड़ेगा। अब मैं अपनी बात करके चलूँ तो बीइंग अ क्रिएटर मेरा मन है किसी स्पेसिफिक टॉपिक पे Video बनाना, मेरा मन है अपनी क्यूरियोसिटी पूरी करना किसी स्पेसिफिक टॉपिक पे, बट ऑडियंस शायद वो नहीं चाहती है। अगर मेरा केपीआई व्यू है और मैं अपनी सुन रहा हूँ तो ये गलत बात हो जाएगी। तो मेरे को रणवीर अलाहाबादिया इतना ज़्यादा क्यों पसंद है, राष्ट्रवादी भी इसी मूड के ऊपर आ गया है, रियलिट वाले तो स्टार्टिंग से इसी के ऊपर थे कि वो प्योर देखते हैं भाई, आपको व्यूज़ चाहिए, हमको कोई लेना देना नहीं है, मेरे को कोई ट्रोल करे कुछ भी करे, मेरे को कोई लेना देना नहीं है, हमको कंटेंट बनाना है जिस पे व्यूज़ आए, चाहे वो तंत्र के ऊपर हो चाहे वो मंत्र के ऊपर हो, और वो एक ही चैनल पे कर रहे हैं अलग अलग टाइप का कंटेंट। वो कहते हैं भाई ब्रॉडर से ब्रॉडर कंटेंट बनाएगी, उसके बीच में एक माइक्रो कंटेंट डाल देगी जो हम बनाना चाहते हैं, ऑडियंस जो सुनना चाहती है वो बनाएंगे, उसके बाद में जो हम करना चाहते हैं। तो धीरे धीरे करके जो हम करना चाहते हैं उसकी भी ऑडियंस बिल्ड होनी शुरू हो जाएगी। बट मुझे लगता है उतनी ज़्यादा नहीं बनेगी कई कई नीच के अंदर। जैसे मैं स्टार्टअप एंटरप्रेन्योरशिप की बात करके चलूँ, इस Video की बात करके चलूँ, मैं तो एक्सपेक्ट नहीं करता कि ये Video मिलियन कभी भी ज़िंदगी में हिट करेगी। हाँ, अगर इसको मैं पेड कोर्स बना के कर देता तो शायद एक मिलियन तो मैं कमा लेता। टच में रहना अपने गेस्ट के साथ में, अगर आप गेस्ट के साथ में टच में रहते हो तो आपका एक अच्छा रिलेशन बना रहता है फ्यूचर के लिए भी। आप इससे गेस्ट को दोबारा से इन्वाइट कर सकते हो। अगर आप Sahil Khanna टॉक शो पे देखोगे, हमने बहुत सारे गेस्ट को रिपीट किया है क्योंकि हमारा कनेक्शन उनके साथ में अच्छा बन गया, उनसे बाद में भी हम बात करते रहते थे। ये लोग अपने नेटवर्क से भी आपको मिलवाएंगे, ये लोग आपको नए नए लोग ला के भी देंगे, ये लोग आपको प्योर गाइडेंस प्रोवाइड करेंगे अगर आप उनके साथ में फ्यूचर में टच रहोगे। क्योंकि देखो सिंपल सी बात, पहला जब शूट हो रहा है ना तो ये एक तरह का धंधा है जहाँ पे गिव एंड टेक चल रहा है, पूरा पूरा business वाला सीन चल रहा है।
बट अगर आप उनसे कनेक्शन बनाते रहते हो बिना किसी स्वार्थ के ना, तो एक रिलेशन बनना शुरू हो जाता है। फिर उसके बाद रिलेशन में एडवाइसेस भी होती है, रिलेशनशिप में कनेक्शन भी होते हैं, सब कुछ होते हैं। रितेश मलिक जी हो गए या फिर एक दो लोग और हो गए, उनसे मैं अक्सर कनेक्ट में रहता हूँ, उनके व्हाट्सएप स्टेटस पे कुछ डलता रहता हूँ, मैं विश करता रहता हूँ। जैसे रूट मोबाइल के फाउंडर है, उनका कुछ डलता है तो मैं उनको विश कर देता हूँ, कॉन्ग्रेचुलेशन, घर लिया नया, ऑफिस कुछ नया शुरू किया, अभी उनकी क्रिकेट वाली टीम उन्होंने खरीद रखी है तो वो टीम जीत जाती है तो मैं मैसेज कर देता हूँ। तो उससे क्या होता है, कनेक्शन बन जाता है। कभी फ्यूचर में बंदे की जरूरत होती है ना तो हेल्प कर सकता है। ऑल तो मैंने हेल्प नहीं मांगी है, बट फिर भी कभी पड़े तो हेल्प, मतलब कनेक्शन बना रहता है। बंदा ये नहीं कहता कि भाई ये कोई स्वार्थ के ऊपर रिलेशन नहीं बिल्ड हुआ है। अगली टिप मैं आपको देना चाहूंगा, इन हाउस वर्सेस आउटसोर्स। देखो स्टार्टिंग के अंदर अगर आप स्टार्ट कर रहे हो, खुद से कर रहे हो तो इन हाउस करो, खुद से करो, बढ़िया है, ठीक है। बट अगर आप बहुत ज़्यादा स्केल का प्लान कर रहे हो ना, तो मुझे लगता है कि आउटसोर्स भी एक बहुत अच्छा तरीका है। बीच में क्या हुआ था, हमने शूट करना शुरू कर दिया। मेरी शूट की फ्रिक्वेंसी ऐसा दिन में दो दो शूट कर रहा हूँ, बड़े बड़े शूट। अब वो शूट करे जा रहा हूँ, इकट्ठे हो जा रहे, इकट्ठे हो जा रहे, इन हाउस के चक्कर में हो नहीं पा रहा। अब क्या होता है, पॉडकास्ट में अचानक फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है, अचानक फ्रीक्वेंसी कम हो जाती है। अभी लोग ज़्यादा फ्री थे तो इकट्ठे हमने बीस शूट कर लिए, अब उसके बाद में लोग अपने काम में बिजी हो गए तो वो शूट नहीं हो पा रहे। हमको Video तो एक एक करके ही डालनी है। अब वो बीस शूट्स आराम आराम से एडिट हो गए। अगर हमने इसको आउटसोर्स कर दिया, हमने पाँच छः लोग पकड़ रखे थे, सबको बांट दी Video, तो हम एक रिलैक्सेशन मोड पे आ गए कि भाई अब वही एडिट करेंगे, हमको टेंशन नहीं लेनी। अब आउटसोर्स मुझे लगता है बहुत ही कन्वीनियंट तरीका है, बट वहाँ से ना कंट्रोल चला जाता है। आउटसोर्स के अंदर ना लोग आपके हिसाब से कंटेंट को कई बार काट नहीं पाते हैं। जो मैंने कहा ना कंटेंट का दर्द समझना, कहाँ पे ड्रॉप हो रहा है उस चीज़ को हटा देना, वो चीज़ें नहीं कर पाते। जो मैंने कहा ना वैल्यू एडिशन करना, कि अगर मैंने कुछ बोला है उसके ऊपर कुछ लगाना है, वो कर पाए, वो नहीं कर पाते। तो मुझे लगता है कि इन हाउस अगर आप छोटे स्केल पे हाई क्वालिटी पे काम करना चाहते हो तो बहुत बढ़िया है। अगर आप बहुत ही ज़्यादा हाई एंड काम करना चाहते हो, जैसे रियल एट की बात करके चले तो मैंने देखा है वो अपने सारे चैनल को मिला के हफ्ते में कई बार पाँच पाँच छः छः लॉन्ग फॉर्म कंटेंट भी डाल देते हैं, क्लिप्स भी आ रही है, लॉन्ग फॉर्म भी आ रहा है। तो इस केस के लिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा आउटसोर्स करो। तो चलिए थैंक यू, उम्मीद करता हूँ आपको मज़ा आया होगा। मैंने कोशिश करी है आपको बहुत सारी चीज़ें डिटेल के अंदर बताने की, बहुत सारे अपने इनसाइट सीक्रेट्स भी बताए और सारी चीज़ें मैंने ओपनली डाली है आप लोगों के लिए। तो अगर कोई ऐसी चीज़ रह गई है जो आपको लगता है कि पूछनी चाहिए थी, मैं कवर नहीं कर पाया, कमेंट सेक्शन में आप डाल सकते हो, मैं कोशिश करूंगा उसका आंसर करने का। नहीं हुआ और मुझे लगा वो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है तो हम उसके अराउंड कुछ अलग कंटेंट कभी फ्यूचर में प्रोड्यूस कर देंगे। तो इसी के साथ आज की Video खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको मजा आया होगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट बताना Video कैसी लगी। बाय, गुड शबकर, गुड हाफिज, गुड मॉर्निंग, आफ्टरनून, जब भी आप Video देख रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।